नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस सेशन में। Good evening everyone, good evening everyone. I hope I am audible and visible to you people. क्या मैं आपको बेहतरीन तरह से दिखाई सुनाई दे रहा हूं? In the chat just let me know, am I audible and visible? फटाफट से बताएंगे मुझे, क्या मैं आपको दिखाई सुनाई दे रहा हूं? सही है। कैसे हैं आप सभी लोग? <coughs> तो भैया आज हमारे पास है economics. Economics के चारों चैप्टर जो है हम इस चैप्टर आज के इस मैराथन सेशन में रिवाइज करने वाले हैं। और दूसरी चीज जो है प्रोमिनेंट वो ये है कि इस में से जैसे एक चैप्टर जो है अपना ग्लोबलाइजेशन, उसमें जी ट्वेंटी टॉपिक है तो लास्ट में उसको रिवाइज करेंगे। और जो जैसा जो पैटर्न आज तक फॉलो करते आए हैं वही उसी तरह से फॉलो करते चल रहे हैं, ठीक है। ठीक है। आज मेरा स्वास्थ्य बहुत ही ज्यादा गड़बड़ है। दो घंटे पहले तक ऐसा लग रहा था कि सेशन कैंसिल करना पड़ेगा मुझे, लेकिन thank thanks to injections and bottles कि बच गए। तो उस तरह से थोड़ा सा कोऑपरेट करते चलना, हाँ ठीक है। जल्दी जल्दी करेंगे, छोटे छोटे चैप्टर हैं, दो चारों चैप्टर छोटे ही हैं। तो economics कहानी शुरू करते हैं। Economics की कहानी शुरू करने से पहले मैं बता देता हूं आपको कि हमने तीन मैराथन सेशंस कर लिए हैं कंप्लीट। तो तीनों मैराथन सेशंस में अपना पूरा पार्ट कंप्लीट हो गया है। ज्योग्राफी हो गया, history हो गया है और सिविक्स हो गया है। आज economics कंप्लीट करेंगे। कल जो हम सुबह सेशन करेंगे ना, तो कल जो सुबह सेशन करेंगे वो होगा अल्टीमेट गेस पेपर वाला सेशन। सुबह पांच बजे हम लोग मिलेंगे, जिसमें जी हाँ, जिसमें हम अल्टीमेट गेस पेपर डिस्कस करेंगे। देखो कि ये चीजें एग्जाम में कल आने वाली है उस टाइप से, ठीक है। तो वो अपन सुबह मिलेंगे फिफ्टी क्वेश्चंस। हाँ मतलब वो फिफ्टी क्वेश्चंस तो एक कहने का तरीका था, मतलब मैं पूरा वो कि देखो ये ये तो पता होना चाहिए, मतलब ऐसा है कि हम सुबह इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उन्हें डिस्कस करेंगे। तो सुबह वाला सेशन गलती से भी मिस मत करना तुम लोग, ठीक है। और हमारी टीम को कल पता चला कि ये जो स्पैमर्स आते हैं सुपर चैट करते हैं, सुपर चैट ऊपर चैट कुछ नहीं करते बच्चे, ये स्कैम स्कैम में फंसा देंगे तुम्हें, तो बचना इनसे। हाँ, और चैनल खरीद के क्या करोगे तुम, पढ़ो लिखो, ठीक। चलो शुरू करें, तो कहानी शुरू करते हैं।
चैप्टर है हमारे पास डेवलपमेंट। डेवलपमेंट चैप्टर जो है ना, डेवलपमेंट चैप्टर से कुछ टॉपिक्स हैं जिनसे ऑब्जेक्टिव बन, ऑब्जेक्टिव आने की, ऑब्जेक्टिव पूछे जाने की पॉसिबिलिटी ज्यादा रहती है। उसके अलावा जैसे देखोगे तो डेवलपमेंट चैप्टर से कुछ कुछ एरियाज हैं जहां से क्वेश्चन आना प्रोमिनेंट है, ठीक है, जहां से क्वेश्चन आना बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट है। तो अगर वो हम समझते चलें फटाफट से, तो डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है? विकास। डेवलपमेंट जो है ना, तो वो बड़ा वेग कॉन्सेप्ट है, सबके लिए डेवलपमेंट का मीनिंग अलग-अलग होता है, सबके लिए डेवलपमेंट का मीनिंग अलग-अलग होता है। तो व्हाट डेवलपमेंट प्रोमिसेस, जैसे अगर हम बात करें तो different people different developmental goal, ये एक बहुत फेवरेट क्वेश्चन रहा है, एक फेवरेट टॉपिक रहा है सीबीएसई का कि how different people have different developmental goals. Objective में जैसे अगर आप देखोगे, अभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिखाऊंगा, तो ऐसा पूछा जाता है कि एक लैंडलेस लेबर का क्या डेवलपमेंटल गोल हो सकता है, एक रिच फार्मर का क्या डेवलपमेंटल गोल हो सकता है। तो different people different developmental goal जो है वो अलग-अलग तरह से सवाल पूछने को आपको देखने को मिलते हैं। तो what development promises, different people different developmental goal. What may be the development for one may not be the development for another. ठीक है, आपको ये चीज भी समझना होगी कि जो एक व्यक्ति के लिए डेवलपमेंट है वो दूसरे के लिए डेवलपमेंट नहीं हो सकता है। उल्टा कॉन्ट्रडिक्टरी ये भी हो सकता है कि क्या हो सकता है, जो एक के लिए डेवलपमेंट है वो दूसरे के लिए डिस्ट्रक्शन हो। ये सवाल बार-बार आता है, बहुत अच्छे से ध्यान रखना। क्या कि what may be development for one may not be the development for another. ठीक है, it may be destruction for another. तो उसका एग्जाम्पल जैसे अगर आप देखोगे तो उसके एग्जाम्पल में आपको समझ में आएगा क्या, उसके एग्जाम्पल में डैम का एग्जाम्पल एक क्लासिकल एग्जाम्पल है। डैम का एग्जाम्पल एक क्लासिकल एग्जाम्पल कैसे है, जैसे जब डैम बनता है तो उसमें आपको क्या देखने को मिलता है डैम के कंस्ट्रक्शन के समय पे कि बहुत सारे लोगों को क्या किया जाता है, विस्थापित किया जाता है। तो अगर किसी को पानी मिल रहा है डैम से तो बहुत सारे लोगों का विस्थापन भी हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट भी हो रहा है। तो what may be development for one may not be the development for another. सब पढ़ लिया है, कॉन्फिडेंट फील कर रहे हो? एच एच एस आर ए क्या है? हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी है सब। हाँ, Rapid Revision का एक चैप्टर जो है तो वो एज रिस्ट्रिक्टेड हो गया है, पता नहीं यूट्यूब क्या है सस्ते नशे। ठीक है, तो अब अगर जैसे आप देखोगे यहाँ पे तो डेवलपमेंट का ऑब्जेक्टिव क्या है कि what development promises different people different developmental goal. What may be development for one, it may be destruction for another. Dam construction का एग्जांपल विशेष रूप से ध्यान रखना। ठीक है, अब अगर आप जैसे देखोगे तो ये वाला जो पार्ट है, इस पार्ट पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बार-बार बनते हैं। आप बुक में अगर खोल के देखोगे तो एक लैंडलेस लेबर के लिए क्या डेवलपमेंटल गोल है, एक विमेन के लिए क्या डेवलपमेंटल गोल है, सबके डेवलपमेंटल गोल अलग-अलग हो सकते हैं। डैम कंस्ट्रक्शन का एग्जांपल समझ में आ गया ना कैसे कि डैम बनने से कुछ लोगों को पानी मिलेगा तो कुछ लोगों के लिए डेवलपमेंट हो रहा है, लेकिन कुछ लोग वहीं पे क्या बोलते हैं कि डैम बनने से हम डूब रहे हैं, हमारे घर डूब जाएंगे। ठीक है, तो उनके लिए वो डिस्ट्रक्शन हो गया। ठीक है, ये सेशन के बाद में जैसे नोट्स जो है ना, ये नोट्स आपको सीधे के सीधे मिल जाएंगे पूरे के पूरे, तो वो नोट्स याद से ले लेना और नोट्स में just go through those notes, तो उससे क्या होगा, उससे तुम्हें एक क्लैरिटी मिल जाएगी चैप्टर को लेके। आगे बढ़ते हैं, इनकम एंड अदर गोल्स की अगर बात करें हम, इनकम एंड अदर गोल्स में क्या होता है, इनकम एंड अदर गोल्स की अगर हम बात करें तो डेवलपमेंट में आपको एक चीज समझना होगी। क्या समझना होगी डेवलपमेंट में, कि हम सिर्फ पैसे से डेवलपमेंट को नहीं देखते हैं, there are goals other than income also, ठीक है। तो इनकम के अलावा भी हम दूसरी चीजों को कंसीडर करते हैं जिन्हें हम डेवलपमेंट के लिए इंपॉर्टेंट कंसीडर करते हैं, जैसे सेफ्टी हो गया, जैसे सिक्योरिटी हो गया। अगर मान लो आपको एक जॉब मिल रही है लेकिन जॉब आपके घर से बहुत दूर मिल रही है आपको, तो ये सवाल आता है कि आप ये डिस्टेंस फ्रॉम होम भी देखोगे कि आपके घर से कितना दूर है, ठीक है। तो गोल्स जो होते हैं इंडिविजुअल्स के, इंडिविजुअल्स के जो गोल है, डेवलपमेंटल गोल है, तो वो इंडिविजुअल्स के डेवलपमेंटल गोल अलग-अलग होते हैं। अलग-अलग कैसे हो सकते हैं कि आ, वो तो हमने देख लिया कि डिफरेंट पीपल में हैव डिफरेंट डेवलपमेंटल गोल्स, लेकिन वो अलग-अलग होने के साथ-साथ में सिर्फ इनकम तक सीमित नहीं होते हैं, इनकम के अलावा भी दूसरे क्राइटेरिया होते हैं, इनकम के अलावा भी दूसरे क्राइटेरिया होते हैं, वो जो हम डेवलपमेंटल गोल की जब बात करते हैं तो उनको कंसीडर करते हैं, ठीक है। आगे जैसे देखेंगे हम तो we look at a mix of goal. जब हम डेवलपमेंट की बात करते हैं इसीलिए तो हम मिक्स ऑफ गोल्स को देखते हैं। क्यों? क्योंकि सिर्फ इनकम से विकास हो जाएगा उस चीज की गारंटी नहीं है, हम दूसरे भी क्राइटेरिया जो है उनको बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं जब डेवलपमेंट की बात होती है। तो अगला टॉपिक जो आता है नेशनल डेवलपमेंट। तो अब जैसे हम देख रहे हैं कि जब हर एक व्यक्ति के लिए डेवलपमेंट की डेफिनेशन अलग-अलग होती है तो पॉइंट यह आता है कि देश भी तो व्यक्तियों से ही मिलकर बना है। तो अब पॉइंट यह आता है कि जब देश व्यक्तियों से मिलकर बना है तो देश का डेवलपमेंट क्या होगा। तो नेशनल डेवलपमेंट के साथ भी केस वही निकलते आता है कि thinking about fair and just path for all, because different people may have different developmental goals. ये एक साइकिल बना है, हाँ, साइकिल समझना कैसे बना है। एक बार फिर से रिकैप करवाता हूं पूरा, और यहां से क्वेश्चन बनता है वो भी बता दिया मैंने तुम्हें कौन सा वाला, कि how different people may have different developmental goal, what may be development for one may not be the development for another, it may be destruction for another. और जब डेवलपमेंट की बात आती है तो हम सिर्फ इनकम को कंसिडर नहीं करते, there are goals other than income, जैसे सेफ्टी, सिक्योरिटी, ठीक है, रिस्पेक्ट, ये सारे फैक्टर्स को भी कंसिडर किया जाता है जब हम बात करते हैं गोल्स की अदर देन इनकम की। तो जब हम अपने डेवलपमेंटल गोल को डिफाइन करते हैं तो हम क्या करते हैं, मिक्स ऑफ गोल्स को देखते हैं, सिर्फ एक गोल को नहीं पकड़ते हम, ठीक है, हम एक मिक्स ऑफ गोल को लेके चलते हैं कि मल्टीपल गोल्स को एक साथ देखा जाता है, ठीक है। अब बात आती है क्या, अब बात आती है कि नेशनल डेवलपमेंट क्या होता है। तो नेशनल डेवलपमेंट में कहानी वही है क्या, कि हर व्यक्ति के लिए जब डेवलपमेंटल गोल अलग-अलग होता है तो नेशनल डेवलपमेंट में भी आपको ये चीज समझना होगी कि हमें वो देखना होगा जिससे maximum good for maximum people हो सके, वो नेशनल डेवलपमेंट की कहानी होती है, ठीक है।
आपने जो भेजा था वो डाउनलोड नहीं हुआ, क्या डाउनलोड नहीं हुआ? पीडीएफ भेजा था उसमें कल सब कुछ आएगा क्या? सर जो आपने आज पीडीएफ भेजी थी, आज मैंने कौन सी पीडीएफ भेज दी? एक मिनट रुक जाओ। हाँ ज्योग्राफी की कल पहुंचाई थी बाबू, आज की पीडीएफ तो अब आज जाएगी ना, अभी सेशन के बाद दूंगा economics वाली, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं अगर, तो how to compare different countries और स्टेट्स, डिफरेंट कंट्रीज और स्टेट्स को कैसे कंपेयर करोगे? अब आपको चैप्टर को दो हिस्सों में तोड़ के देखना होगा। कैसे दो हिस्सों में तोड़ के देखना होगा कि चैप्टर का एक हिस्सा तो ये हो गया पूरा कि जहां पे हम इंडिविजुअल के लेवल पे डेवलपमेंट को समझने की कोशिश करते हैं कि development is different for different people, ठीक है, what may be development for one may not be the development for other. हम मिक्स ऑफ गोल को देखते हैं और वही चीज आती है नेशनल डेवलपमेंट की भी। तो अब हर कंट्री ये बोलेगा कि हम डेवलप्ड हैं, हर कंट्री की डेफिनेशन अलग-अलग हो सकती है डेवलपमेंट की। तो आप कंट्रीज को कंपेयर कैसे करोगे कि कौन सा कंट्री डेवलप्ड है, कौन सा कंट्री डेवलप्ड नहीं है? क्यों? जैसे भूटान बोलता है कि हमारे, हमें तो खुश रहना है और हम खुश हैं तो हम विकसित हैं, डेवलप्ड हैं। पाकिस्तान बोलता है कि हम बस क्या करें, इंडिया में तारों के नीचे से हमारे लोगों को पहुंचा दें तो हमारे लिए तो डेवलपमेंट हो गया। इंडिया बोलता है नहीं, हमें डेवलपमेंट का मतलब ये कि हमें तो चांद तक जाना है, ठीक है। तो केस क्या हो रहा है ना, केस ये हो रहा है कि आप सबके क्योंकि डेवलपमेंटल गोल्स अलग-अलग हो सकते हैं, तो आप किस, कौन सा कंट्री डेवलप्ड है, कौन सा कंट्री डेवलप्ड नहीं है, उस चीज को कंपेयर कैसे करोगे, ठीक है, उस चीज को कंपेयर कैसे करोगे। तो यहां जैसे अगर आप देखोगे ना, तो इनकम एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया होता है कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए। अब मेरी बात बहुत अच्छे से ध्यान रखना, क्या कि ये एक क्वेश्चन आता है बार-बार कि how to compare different countries और स्टेट्स, अलग-अलग कंट्रीज और स्टेट्स को कैसे कंपेयर करते हैं। तो कंट्रीज और स्टेट्स को कंपेयर करने के लिए टोटल इनकम एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। टोटल इनकम क्या है? टोटल इनकम को ही आप नेशनल इनकम कहते हो। तो, अ, जितने भी इंडिविजुअल्स हैं किसी भी देश के, उन सब की इनकम को जब आप जोड़ देते हो तो आपको टोटल इनकम मिल जाती है, ठीक है। जितने भी इंडिविजुअल्स हैं किसी भी देश में, उनके सबकी इनकम को जब जोड़ देते हो तो आपको टोटल इनकम मिल जाती है, जिसे हम नेशनल इनकम कहते हैं। लेकिन हम नेशनल इनकम के साथ एक समस्या है, क्या कि किसी कंट्री में बहुत ज्यादा पॉपुलेशन है, किसी कंट्री में पॉपुलेशन बहुत कम है, तो नेशनल इनकम वेरी करती है, country to country national income vary करेगी। इसके लिए क्या है, इसके लिए जैसे अगर आप देखोगे ना, national income country to country जब वेरी करती है तो इसके लिए आपको क्या देखना होगा, आपको ये देखना होगा कि आप एवरेज इनकम निकालो। एवरेज इनकम और नेशनल इनकम में क्या डिफरेंस है, ध्यान रखना बहुत अच्छे से। Total income of the country मतलब जितने भी सिटीजन्स हैं उन सबकी इनकम को जोड़ दोगे तो आपको टोटल इनकम, जिसे हम नेशनल इनकम कहते हैं, वो मिलेगा। लेकिन नेशनल इनकम में क्या होता है कि किसी कंट्री में अगर चार लोग हैं तो दिखती बात है कि यहाँ इनकम ज्यादा रहेगी, और किसी कंट्री में अगर दो ही लोग हैं तो यहाँ इनकम कम रहेगी। तो टोटल इनकम या फिर नेशनल इनकम वाली चीज जो है ना, तो कंट्री के पॉपुलेशन साइज से क्या होती है, कंट्री के पॉपुलेशन साइज से वेरी करती है। तो इसीलिए कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए हम एवरेज इनकम या फिर जिसे पर कैपिटा इनकम कहते हैं, एवरेज इनकम या फिर जिसे पर कैपिटा इनकम कहते हैं, उस कॉन्सेप्ट को लेके चलते हैं। पर कैपिटा इनकम क्या होता है? पर कैपिटा इनकम की जैसे अगर हम बात करें तो पर कैपिटा इनकम का मतलब ये होता है कि total income of the country, total income of the country divided by the total population, total population. तो इससे होगा क्या ना कि जो कहीं पॉपुलेशन ज्यादा है और कहीं पॉपुलेशन कम है, वो फैक्टर को आप नेगेट कर दोगे, ठीक है। तो एवरेज इनकम या फिर पर कैपिटा इनकम क्या होता है? एवरेज इनकम या फिर पर कैपिटा इनकम ये होता है कि जब आप टोटल इनकम को टोटल पॉपुलेशन से डिवाइड कर देते हो, रिकॉल करना। एवरेज इनकम क्या होता है, एवरेज इनकम से कंट्रीज को कैसे कंपेयर किया जाता है, ये ये जो सवाल है ये सवाल बार बार आएगा, ठीक है। कल का टाइम पांच बजे है, ठीक है, ये हो गया। अब इस टोटल इनकम क्या बोलते हैं, पर कैपिटा इनकम से जैसे हम क्या करते हैं कि ये निकाल लेते हैं कि an individual in country how much he और she is earning, और उस हिसाब से हम देखते हैं कि वो कंट्री जो है तो वो कंट्री किस लेवल पे, रिच कंट्रीज में आ रहा है या फिर पुअर कंट्रीज में आ रहा है। अब आपको यह भी समझना होगा कि एवरेज इनकम की एक लिमिटेशन है, लेकिन एवरेज इनकम की एक लिमिटेशन क्या है कि एवरेज इनकम की लिमिटेशन ये कि it hides the disparity. अब मैं आपको डिस्पैरिटी का एक एग्जांपल समझाता हूं। क्वेश्चन आता है यहां पे से ये वाला, हाँ इस चैप्टर से ध्यान रखना। एक तो स्टार्टिंग का बता दिया मैंने कि how to compare different countries वाला, और दूसरा एक जो क्वेश्चन आता है इस चैप्टर से वो यही वाला आता है क्या कि how to compare different, मतलब uh, क्या बोलते हैं, हाँ how to compare different countries, तो पर कैपिटा इनकम की मदद से कंपेयर किया जाता है, और उस क्राइटेरिया में कुछ लिमिटेशन है क्या, तो लिमिटेशन ये है कि वो डिस्पैरिटी को हाइड कर देता है, ठीक है। डिस्पैरिटी को कैसे हाइड करता है बताता हूं मैं तुम्हें, डिस्पैरिटी को कैसे हाइड करता है वो समझाता हूं, देखना। हाँ कि आ, मान लो किसी एक कंट्री में पांच लोग हैं, ठीक है, एक आदमी कमाता है चार सौ रुपए, बाकी के लोग जो चार लोग हैं तो बाकी के चार लोगों में से एक कमाता है दस रुपए, एक कमाता है तीस रुपए, ठीक है, एक कमाता है तीस रुपए और एक कमाता है तीस रुपए, ठीक है। अब क्या होगा, जब एवरेज इनकम निकाली जाएगी ना, तो एवरेज इनकम में क्या होगा, टोटल इनकम कितनी हो गई, टोटल इनकम हो गई है पांच सौ, ठीक है, टोटल इनकम पांच सौ है डिवाइडेड बाय टोटल पॉपुलेशन कितनी है पांच, तो एवरेज इनकम कितनी आ रही है सौ। एवरेज इनकम में आपने बोल दिया कि सभी लोग सौ रुपए कमाते हैं, लेकिन ग्राउंड रियलिटी क्या होती है, ग्राउंड रियलिटी ये होती है कि कुछ लोग सौ से काफी ज्यादा कमा रहे हैं और कुछ लोग सौ से बहुत कम कमा रहे हैं, लेकिन जब आप एवरेज आउट कर देते हो तो सब बराबर कमा रहे हैं। तो जो ग्राउंड लेवल पे डिस्पैरिटी है ना, ग्राउंड लेवल पे जो ग्राउंड लेवल पे जो हम हमें क्या देखने को मिलता है, ग्राउंड लेवल पे जो रीजनल डिफरेंसेस रहते हैं वो डिफरेंसेस नहीं देखने को मिलते हैं। तो ये एवरेज इनकम की एक लिमिटेशन है, ये एवरेज इनकम की एक लिमिटेशन है कि एवरेज इनकम का नुकसान क्या है? तो limitation is that it hides disparity या फिर इनकम डिस्ट्रीब्यूशन ग्राउंड लेवल पे कैसा है इनकम डिस्ट्रीब्यूशन, उस चीज को हाइड कर दिया जाता है। ठीक है, समझ में आया? चलो, अरे 4 और 5 छोड़ो, मैं तो तुम्हें 5 बजे से चालू करके 2 घंटे में कंप्लीट कर दूंगा। 4 बजे करना है क्या ये बताओ? ठीक है, तुम्हारी प्रिपरेशन तुम्हें ऑलमोस्ट तुम्हें सारी चीजें कंप्लीट हो गई है। आज अपन economics वाला कंप्लीट कर लेंगे। तो अगर मान लो इस सेशन में पूरा कंप्लीट ना भी कर पाऊं तो एक चीज ध्यान रखना क्या, कि ये नोट्स जो है अपने आप में पर्याप्त हैं, तुम्हारा काम कर देंगे। पिछले 6-7 दिनों में से आज सबसे ज्यादा मेरी हालत डाउन है। कल रात में 3 बजे तक मुझे ड्रिप लगी, रात भर बुखार रहा, सुबह भी बुखार रहा। 2 घंटे पहले तक ये था कि सेशन या तो कैंसिल करेंगे, लेकिन फिर मैंने सोचा यार कर ही लो हिम्मत करके। और वो होता भी है कि थोड़ी हिम्मत दिखाना पड़ती है तो अपने आप चीजें सही चलने लगती है फिर, है कि नहीं? डर लग रहा है? डर सबको लगता है बेटा, गला सबका सूखता है। पानी की बोतल उठाओ, पानी पियो और आगे बढ़ो, ठीक है। अब देखो, जब तुमने साल भर मेहनत करी है तो फिर डरने की कोई बात नहीं है। साल भर मेहनत नहीं करी, एक दिन ही है तुम्हारे पास, तो डर के भी क्या कर लोगे। बेहतर यह है कि कल सुबह मॉर्निंग वाले सेशन में आना, तो जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊंगा उनको रट के चले जाना बहुत अच्छे से, तो ये होगा कि तुम्हारा 80% पेपर तो हम वहां से कवर कर लेंगे, ठीक है। चलो, समझ में आया? एक क्वेश्चन ये डेवलपमेंट के टॉपिक पे प्रोमिनेंट बनता है, एक क्वेश्चन ये बनता है how to compare different countries, तो एवरेज इनकम और एवरेज इनकम की लिमिटेशन। अब इस हिसाब से जैसे अगर आप देखोगे ना तो इनकम के बेसिस पे कंट्रीज को कंपेयर किया जाता है, और इनकम के बेसिस पे जब कंट्रीज को कंपेयर किया जाता है तो, आ, तो, तो क्या देखने को मिलता है आपको कि एक वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट निकाली जाती है। किसके द्वारा निकाली जाती है world development report? World bank के द्वारा। और वर्ल्ड बैंक के द्वारा जो वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट निकाली जाती है, तो इस वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट में क्या होता है, इसमें इनकम के बेसिस पे कंट्रीज को रैंक किया जाता है, और उसी हिसाब से कुछ रिच नेशंस होते हैं और कुछ नेशंस होते हैं पुअर नेशंस, ठीक है। अब रिच नेशंस और पुअर नेशंस की अगर हम बात करें तो आ, क्या बताया गया है कि जिन कंट्रीज में per capita income US dollar 49,300 per annum और उससे अबव होता है 2019 में, ठीक है, तो वो कंट्रीज क्या है, हाई इनकम कंट्रीज कहलाएंगी, जहां पे पर कैपिटा इनकम इतना निकल के आता है। और जिन कंट्रीज में क्या देखने को मिलता है आपको, जिन कंट्रीज में पर कैपिटा इनकम 2500 या फिर उससे कम निकल के आता है, तो लो इनकम कंट्रीज कहलाती है। ठीक है, तो ये हमने क्या देखा, जैसे हम देख रहे थे इंडिविजुअल के डेवलपमेंट को देखा हमने, तो इंडिविजुअल के डेवलपमेंट को देखने के बाद हमने देखा था कि इनकम के अलावा भी दूसरे गोल्स होते हैं। तो ये हमने नेशनल डेवलपमेंट को भी इनकम की आंख से तो देख लिया कि इनकम कैसे नेशनल डेवलपमेंट में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ठीक है, अब लेकिन उसके अलावा जैसे अगर आप देखोगे ना, तो उसके अलावा भी क्या है, दूसरे क्राइटेरियाज होते हैं कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए, स्टेट्स के डेवलपमेंटल लेवल को कंपेयर करने के लिए। और वो जो दूसरे क्राइटेरियाज होते हैं कौन से, इनकम के अलावा वाले, तो वो क्राइटेरियाज कौन होते हैं, तो जैसे आप देखोगे infant mortality rate, literacy rate, net attendance ratio. तो तीन, तीन, अ, स्टेट्स में, कंट्री के तीन स्टेट्स में कंपैरेटिव डेटा दिया है। वो कंपैरेटिव डेटा क्या दिया है देखना, वो कंपैरेटिव डेटा दिया है आपको हरियाणा, केरला और बिहार के ऊपर। हरियाणा, केरला और बिहार के ऊपर एक कंपैरेटिव डेटा दिया है। अब वो कंपैरेटिव डेटा को समझने की कोशिश करना, तो आपको क्या देखने को मिलेगा कि इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट जो है ना, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट क्या है, हरियाणा में इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट हजार में से तीस बच्चों की डेथ हो जाती है। ठीक है, केरला में वो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट क्या है, सात ही है, और बिहार में थर्टी टू है। ठीक है, बिहार में सबसे बुरी स्थिति है। ठीक है, ये ज्यादा होना अच्छी बात नहीं है, मतलब हजार में से बत्तीस बच्चों की डेथ हो जाती है। ठीक है, वही चीज आप लिटरेसी रेट देखोगे तो हरियाणा में लिटरेसी रेट बयासी परसेंट है, केरला में चौरानवे है और बिहार में बासठ। नेट अटेंडेंस रेशियो मतलब क्या है, नेट अटेंडेंस रेशियो का मतलब ये होता है कि जो चौदह से पंद्रह साल के एज ग्रुप के बच्चे हैं उनमें से कितने बच्चे जो हैं वो स्कूल जा रहे हैं। तो जैसे अगर आप देखेंगे इकसठ है नेट अटेंडेंस रेशियो हरियाणा में, तिरासी है, अ, केरला में और तैंतालीस है बिहार में। अब ये डेटा आपको फैक्ट याद नहीं करना है, अब आपको बहुत ज्यादा फैक्ट्स याद करके नहीं जाना है कि ये पूरे नंबर याद कर लें। मैं जो बता रहा हूं वो बहुत अच्छे से समझना कि हमारा टॉपिक का फ्लो क्या है कि इनकम एक क्राइटेरिया होता है कंट्रीज को, स्टेट्स को कंपेयर करने में, लेकिन इनकम के अलावा भी दूसरे क्राइटेरियाज होते हैं जिससे आप कंट्रीज को कंपेयर कर सकते हो, स्टेट्स को कंपेयर कर सकते हो। तो there are criterias other than income, ठीक है। और वो क्राइटेरियाज जो हैं, the criterias which are other than income, तो उन क्राइटेरियाज को जैसे अगर आप देखोगे तो उसमें ये सारे क्राइटेरिया जैसे infant mortality rate, literacy rate, net attendance ratio, ये क्राइटेरियाज आ जाते हैं। अब मैं आपको एक चीज बताऊं, वो चीज ये है कि ये जो डेफिनेशन है ना एक एक नंबर की, ये एक एक नंबर की डेफिनेशंस इंपॉर्टेंट है, इन्हें रट लेना बहुत अच्छे से। क्या कि इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट क्या होता है, तो number of children that die before the age of one year as a proportion of thousand live children born in that particular year. तो अगर हजार बच्चों ने जन्म लिया तो कित-, हजार में से कितने बच्चों की डेथ हो जा रही है, उससे इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट पता चलता है। वैसे अगर आप बात करोगे लिटरेसी रेट की, तो लिटरेसी रेट में क्या जाएगा, the proportion of literate population in seven and above age group, सात और सात से ऊपर के एज ग्रुप में कितने बच्चे लिटरेट हैं, ठीक है, तो वो लिटरेसी रेट दर्शाता है। नेट अटेंडेंस रेशियो मतलब क्या है कि total number of children in the age group of fourteen to fifteen years, चौदह से पंद्रह साल की एज ग्रुप में अगर हम देखें तो कितने बच्चे हैं जो स्कूल जा रहे हैं, मतलब चौदह से पंद्रह साल के अगर बच्चे हैं सौ, तो सौ में से अगर सत्तर बच्चे स्कूल जा रहे हैं तो नेट अटेंडेंस रेशियो कितना मिल गया, 70 मिल गया। समझ में आ रहा है ना? तो वो चीज रहती है। तो अब अगर आप जैसे देखेंगे टॉपिक था हमारा इनकम एंड अदर क्राइटेरिया, तो इनकम एंड अदर क्राइटेरिया की अगर बात की जाए तो इनकम के हिसाब से तो हरियाणा की इनकम सबसे ज्यादा है, तो क्या हरियाणा सबसे डेवलप्ड होगा क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि जब आप इन दूसरे पैरामीटर्स को भी देखते हो तो इन दूसरे पैरामीटर्स को देखने पे आपको ये चीज समझ में आती है, क्या समझ में आती है कि आ, बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जहां पे हरियाणा में पैसा भले ही ज्यादा हो लेकिन केरला हरियाणा से ज्यादा बेहतर परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि there are criterias other than income जो कि इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, और उस हिसाब से अगर आप कंट्रीज को, स्टेट्स को कंपेयर करो तो इनकम के अलावा भी दूसरे इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स होते हैं, ठीक है। इनकम के अलावा भी दूसरे इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स होते हैं, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं पब्लिक फैसिलिटीज। पब्लिक फैसिलिटीज क्या है? पब्लिक फैसिलिटीज की अगर हम बात करें तो पब्लिक फैसिलिटीज यानी कि वो सारी फैसिलिटीज जो हम एक साथ एंजॉय करते हैं, पब्लिक इन जनरल एंजॉय करती है, पब्लिक इन जनरल एंजॉय करती है। कैसे? तो पब्लिक फैसिलिटीज की अगर बात करें तो हमारे जेब में जितना पैसा है, ठीक है, money in your pocket can not buy all the goods and services that you may need to live well. ये चीज समझना बहुत अच्छे से। क्या रेस्ट प्लीज? हाँ मैं आज दिन भर से रेस्ट कर रहा था बाबू। Guess paper six A M, six A M नहीं, सिक्स ए एम में तो फिर तुम्हारे स्कूल जाने के टाइम हो जाएगा। एनर्जी नहीं आ रही, एनर्जी होना भी तो चाहिए तब तो आएगी एनर्जी, पूरी ड्रेन्ड आउट है। मैं कल रात से इतना भयंकर बुखार में था, अभी भी मुझे पसीना आ रहा है क्योंकि वो इंजेक्शन के पसीने हैं। चार एम में बाबू, चार एम, चलो विल ट्राई, देखते हैं कितनी बजे हो सकता है। चार एम भी कर सकते हैं, ठीक है। वो अपन ये पहले सेशन कंप्लीट करें उसके बाद डिस्कस कर लेंगे उस चीज पे क्या करना है, ठीक है। तो अब जैसे अगर आप देखोगे क्या कहानी कि there are criteria other than income जो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अब बात आती है किस चीज की, पब्लिक फैसिलिटीज की। पब्लिक फैसिलिटीज क्या होता है देखो, तो पब्लिक फैसिलिटीज की अगर बात करें हम तो वो फैसिलिटीज जो पब्लिक इन जनरल एंजॉय कर रही होती है, एक साथ मिलकर एंजॉय कर रही होती है, वो पब्लिक फैसिलिटीज कहलाती है, ठीक है। तो हमारे पास खूब पैसा है लेकिन पैसे से हम बहुत सारी चीजें इंश्योर नहीं कर सकते हैं, जैसे सेफ लिविंग एनवायरनमेंट इंश्योर नहीं कर सकते हो आप पैसे से, ठीक है। डिसीज फ्री एनवायरनमेंट इंश्योर नहीं कर सकते हो पैसे से। पैसा था लोगों के पास बहुत, कोविड आया ना फिर भी, ठीक है, सबने सफर किया। तो जैसे अगर आप देखेंगे कि सिर्फ पैसे से काम नहीं चल सकता है, कुछ फैसिलिटीज ऐसी होती है जो एसेंशियल है फॉर to live a quality life and these facilities are provided by the government to the people and are called public facilities. तो इन फैसिलिटीज को पब्लिक फैसिलिटीज कहा जाता है, जो पब्लिक इन जनरल एंजॉय करती है और गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि इन फैसिलिटीज को लोगों तक पहुंचाया जा सके। ठीक है, तो ये पब्लिक फैसिलिटीज होती है, जैसे हेल्थ हो गया, एजुकेशन हो गया, पीडीएस हो गया, और कहीं-कहीं पब्लिक फैसिलिटीज की मदद से आपको क्या देखने को मिलता है, लेवल ऑफ डेवलपमेंट बेहतर किया जाता है। जैसे आप देखेंगे तो साउथ इंडियन स्टेट्स में जैसे तमिलनाडु वगैरह हो गया, तो जहां पे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो कि एक पब्लिक फैसिलिटी है, उसकी मदद से क्या किया है, उसकी मदद से आप देखेंगे लोगों का न्यूट्रिशनल लेवल बेहतर हुआ है। केरला में अगर लोगों का हेल्थ स्टेटस अच्छा है तो उसमें उसका पीछे का कारण ये भी है कि वहां पे हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है, वहां पे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम इफेक्टिव है, जिससे क्या लोगों को खाना मिल रहा है, तो इस कारण से वहां पे आपको इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट कम देखने को मिल रहा है। समझ में आया? तो ये पब्लिक फैसिलिटीज होती है। क्लियर हुआ? ये पब्लिक फैसिलिटीज होती है। अब अगर आगे बढ़े अपन तो अगला सवाल आता है human development report. Human development report क्या है? तो जैसे आपने वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट देखी थी, तो वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट में क्या है कि आप income as a criteria use कर रहे हैं फॉर कंपेयरिंग कंट्रीज। ठीक है, वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट में आप इनकम को एक क्राइटेरिया की तरह यूज करते हैं फॉर कंपेयरिंग कंट्रीज। ठीक है, लेकिन अगर आप यहां पे वही चीज देखोगे क्या कि जब इनकम के अलावा भी दूसरे क्राइटेरिया होते हैं जो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, तो उसमें क्या हो रहा है, उसमें आप देखते हैं कि ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट निकालते हैं। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट क्या हो गया, तो जहां पे आप सिर्फ इनकम को कंसीडर नहीं कर रहे, इनकम के अलावा दूसरे भी क्राइटेरियाज हैं जिन्हें आप कंसीडर कर रहे हो, जिन्हें पीडीएस का फुल फॉर्म होता है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, यानी कि राशन शॉप्स वगैरह जो होते हैं जहां पे आ, आ, आम जनता के लिए, पब्लिक के लिए क्या है, फूड ग्रेन सब्सिडाइज रेट में मिलते हैं। ठीक है, वो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है। अब अगर हम बात करें क्या, तो मैं वही बता रहा हूं आपको कि इनकम के अलावा जब दूसरे क्राइटेरियाज को देखा जाता है तो आ, जो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट निकलती है, अब देखो क्या होता है ना, सवाल कैसे बनते हैं, human development report, world development report, तो world development report world bank के द्वारा, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट किसके द्वारा, United Nations Development Programme UNDP के द्वारा। ठीक है, तो it is published by UNDP. ठीक है, it compares countries on the basis of education, health and income. तो शिक्षा, स्वास्थ्य, इस बेसिस पे अगर आप जैसे देखेंगे ना, एजुकेशन, हेल्थ और इनकम, इस बेसिस पे क्या होता है, इस बेसिस पे जब हम कंट्रीज को कंपेयर करते हैं, ठीक है, तो वो कॉम्प्रिहेंसिव होता है थोड़ा सा। कॉम्प्रिहेंसिव कैसा होता है कि आप सिर्फ इनकम इंक्लूड नहीं कर रहे हो, ठीक है, आपने इनकम भी रखा है, ठीक है, पर कैपिटा इनकम रखा है, लेकिन उसके साथ में आप हेल्थ और एजुकेशन भी देख रहे हैं कि वहां के लोगों का लिटरेसी रेट क्या है, वहां के लोगों का वहां के लोगों का जैसे देखिए कि लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितना है, कि कितने कितने साल एवरेज जी रहे हैं वहां के लोग। तो ये क्या होता है, ये ये दर्शाता है कि इनकम के अलावा भी दूसरे क्राइटेरियाज हैं, और human development report more comprehensive है, जिससे आप क्या कर रहे हैं, जिससे आप कंपैरिजन कर रहे हो, तो आप इनकम के अलावा भी दूसरे क्राइटेरियाज लेके चल रहे हो। ठीक है, अब ये टेबल आया, मैं आपको एक बार फिर बता रहा हूं इस चैप्टर से क्या हो रहा है। एक तो वो जो डेवलपमेंटल गोल वाले एग्जाम्पल्स है वो ऑब्जेक्टिव में आते हैं, और वहीं पे अगर आप देखोगे तो एक और ऑब्जेक्टिव में क्या छोटे छोटे क्वेश्चंस क्या आ जाते हैं, एक और ऑब्जेक्टिव में वो छोटे छोटे क्वेश्चंस ऐसे आते हैं, देखो कि जैसे लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या होता है, तो ये सारे डेफिनेशन ध्यान रखना। Life expectancy at birth denotes, as the name suggest, average expected length की average expected length of life of a person at the time of birth. वो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है कि कितने साल एक आम आदमी से आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि वो, जैसे मान लो कि जिन देशों में, ठीक है, जिन देशों में आपको क्या देखने को मिलता है, जिन देशों में हेल्थ स्टेटस अच्छा होता है, जैसे जापान में लोग, लोगों का लाइफ एक्सपेक्टेंसी 80 साल तक है, क्यों? क्योंकि वहां हेल्थ स्टेटस अच्छा है। तो क्या हो रहा है कि लाइफ एक्सपेक्टेंसी मतलब the average number of years, ठीक है, a person is going to live, तो वो लाइफ एक्सपेक्टेंसी हो गया। पर कैपिटा इनकम क्या है, तो पर कैपिटा इनकम हो गया। जैसे ये, ये वाला जो हमने पीछे बॉक्स पढ़ा था उसमें इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट है, लिटरेसी रेट है, नेट अटेंडेंस रेशियो है। तो ये सारे कीवर्ड्स जो है ना, ये ध्यान कर लेना, क्योंकि कीवर्ड्स पे क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी रहती है, कीवर्ड्स पे क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी रहती है। अब ये जो टेबल है तो इस टेबल में भी आपको जरूरी नहीं कि सारा डेटा रटना है, लेकिन उस डेटा को एनालाइज करते आना चाहिए आपको। क्या कि पर कैपिटा इनकम भी दिया है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ दिया है, मतलब ये हेल्थ स्टेटस दिखा रहा है। एजुकेशन में जैसे अगर आप देखोगे तो मीन ईयर्स ऑफ स्कूलिंग, तो श्रीलंका में schooling at the age, schooling of people age 25 and above, तो श्रीलंका में एवरेज हर 25 साल का व्यक्ति कम से कम 10 साल स्कूल गया है, इंडिया में 6.5 साल गया है। तो उस हिसाब से जैसे अगर आप देखोगे तो जब आप हेल्थ, एजुकेशन और इनकम, इन सारे क्राइटेरियाज को एक साथ लेकर जब कंट्रीज को कंपेयर करते हो तो उससे आपको क्या मिलेगा, उससे आपको मिलेगा एक कॉम्प्रिहेंसिव ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट, ठीक है। अब आपका रिपोर्ट कार्ड यानी ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट हो गया, और आपके रिपोर्ट कार्ड के हिसाब से जब रैंक बनती है ना, सबके अपने अपने रिपोर्ट कार्ड निकलेंगे आपके स्कूल में, और फिर उस हिसाब से रैंक बनेगी, तो वो जो रैंक बनती है, ठीक है, वो जो रैंक बनती है, हाँ हाँ स्माइल, आई एम स्माइलिंग, ठीक है, तो वो जो रैंक बनती है, वो जो रैंक बनती है, वो रैंक को आप क्या बोलते हैं, human H D I, human development index के अंदर वो जो बनती है, तो हाँ H D I human development index, ठीक है। एक तो रिपोर्ट हो गई कि जिस रिपोर्ट के अंदर आप क्या कर रहे हैं, अलग-अलग कंट्रीज को कंपेयर कर रहे हैं हेल्थ, एजुकेशन और इनकम के बेसिस पे, वो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट हो गया। और उस ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट में आपको क्या देखने को मिलता है, एक इंडेक्स बनता है जिसमें आप सारी कंट्रीज को रैंक करते हैं। तो जैसे अगर आप एचडीआई रैंकिंग देखोगे तो इंडिया की एचडीआई रैंकिंग कितनी है, 130 है इंडिया की एचडीआई रैंकिंग, ठीक है, 130 है। श्रीलंका जो है तो इंडिया से बेहतर कर रहा है, ठीक है, क्यों, उसकी रैंकिंग जैसे आप देखोगे तो उसकी रैंकिंग कितनी है, उसकी रैंकिंग है 73, समझ में आया। 148 है किसकी, 148 है म्यांमार की। तो अलग-अलग कंट्रीज जो है उनको जब रैंक किया जाता है तो वो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में रैंक होती है, और ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में रैंक जो आती है तो उसके लिए रिपोर्ट जो बनती है तो वो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट यूएनडीपी के द्वारा बनाई जाती है, जिसमें आप एजुकेशन, हेल्थ और ये सारे फैक्टर्स को इंक्लूड करते हैं, ठीक है।
समझ में आया? चलो आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक जैसे जो है, तो अगला टॉपिक है last topic, sustainability of development. Sustainability of development क्या है भाई साहब? कि हम डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, हमने इंडिविजुअल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट समझा, हमने आ, हमने क्या करा, इंडिविजुअल डेवलपमेंट के कॉन्सेप्ट के साथ साथ में हमने ये देखा कि नेशनल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट क्या होता है। आप इनकम के बेसिस पे कंपेयर करते हो, कंपेयर करते हो तो एवरेज इनकम की लिमिटेशन क्या है, सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स एक बार रिकॉल कर लेते हैं। उसके बाद में आपने ये भी देखा क्या कि ये आ, सिर्फ इनकम इंपॉर्टेंट नहीं, इनकम के अलावा भी दूसरे क्राइटेरियाज हैं, तो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट वगैरह के बारे में देखा। अब ये पूरा डेवलपमेंट डेवलपमेंट जो हमने पढ़ा है ना, तो हमें ये समझना होगा कि डेवलपमेंट जो है वो सस्टेनेबल होना चाहिए। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट आपने ज्योग्राफी में पढ़ा है। अब सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट का मतलब क्या है कि डेवलपमेंट उस तरह से हो जो क्या करे, development that meets the needs of the present without compromising the ability of of future generation to meet their own needs. ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट है कि हम ऐसा विकास करें कि आज हमारी जरूरतें पूरी हो रही हो और हमारी आगे आने वाली जनरेशंस की भी जरूरत पूरी हो रही हो। लेकिन आपको एक चीज समझना होगी, क्या समझना होगी, क्या कि एक चीज जो आपको समझना होगी वो ये है कि आज हम जिस तरह से विकास कर रहे हैं ना, क्या उस लेवल पे ही, उस पेस में ही, उस स्पीड में ही अगर डेवलपमेंट चलता रहा तो वो लंबे समय तक रिसोर्सेस बचे रहेंगे या नहीं रहेंगे। ये एक क्वेश्चन मार्क है, ये एक सवाल है। तो उसका जवाब भी ये है क्या कि डेवलपमेंट का जो टाइप है वो सस्टेनेबल होना जरूरी है, क्योंकि कुछ एग्जाम्पल्स है जैसे ग्राउंड वाटर का, जिस स्पीड से हम ग्राउंड वाटर को पंप आउट कर रहे हैं ना, तो दैट इज नॉट सस्टेनेबल। क्यों? क्योंकि अगर ऐसे ही ग्राउंड वाटर को पंप आउट करते रहे, ठीक है, तो अगर ऐसे ही ग्राउंड वाटर को हम पंप आउट करते रहे तो एक दिन पानी खत्म हो जाएगा। जैसे क्रूड ऑयल का दूसरा एग्जाम्पल आपकी बुक में दिया गया है कि क्रूड ऑयल रिजर्व्स जो है वर्ल्ड में सीमित है, और ये सीमित क्रूड ऑयल रिजर्व्स जो है, तो ये सीमित क्रूड ऑयल रिजर्व्स एक दिन खत्म हो जाएंगे। अब ये सीमित क्रूड ऑयल रिजर्व्स अगर एक दिन खत्म हो जाएंगे तो क्या आज जिस तरह से हम उन्हें डेवलप कर रहे हैं, तो इज इट सस्टेनेबल? सस्टेनेबल मतलब कि लंबे समय तक चल पाए कि नहीं जब, ठीक है। तो क्या आपको यहां तक चीजें समझ में आई? बताओ, क्या यहां तक चीजें समझ में आई? ठीक है। मैप इस चैप्टर, भाई साहब economics में मैप नहीं होता है। तुम तुम यार मुझे डर लगता है ऐसे में, तो फिर तुम कल एसएसटी का पेपर और बोल रहे मैप, economics में कहां मैप आता है?
नेशनल इनकम क्या होता है बाबू, मैं बता रहा हूं तुम्हें। देखो बीएमआई एज सच उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बता देता हूं फिर भी। बॉडी मास इंडेक्स जो होता है, तो बॉडी मास इंडेक्स क्या होता है कि वेट ऑफ द पर्सन, ठीक है, वेट ऑफ द पर्सन, एक व्यक्ति का वेट, अगर हम क्या करते हैं, एक व्यक्ति के वेट को उसके हाइट, वेट केजी में रहेगा, हाइट, हाइट सेंटीमीटर मीटर सब में हो सकती है, ठीक है, लेकिन हाइट को अपन क्या करेंगे, मीटर स्क्वायर में लेंगे। जब एक व्यक्ति के वेट को आप उसके हाइट से डिवाइड करते हैं, हाइट इन मीटर स्क्वायर से, तो जो आपके पास नंबर आता है, अगर वो नंबर आपके पास में 18 से कम है, ठीक है, ठीक है, लेस देन 18 है अगर, तो क्या होगा, तो आपको देखने को मिलता है कि अगर वेट लेस देन 18 आया, ठीक है, तो आपको देखने को मिलता है कि वो, वो व्यक्ति अंडर नरिश्ड है। अगर यही वेट आपको मोर देन 25 मिला, ठीक है, मोर देन 25 मिला, तो इसका मतलब क्या होगा कि मोर देन 25 का मतलब कि वो व्यक्ति ओवरवेट है। और आइडियली बॉडी मास इंडेक्स 18 से 25 के बीच में होना चाहिए, तो हम क्या कहते हैं कि वो व्यक्ति फिट है। समझ में आया? ये बॉडी मास इंडेक्स का कॉन्सेप्ट है। चलो ये हो गया। हाँ, किसी ने नेशनल इनकम पूछा था एक सवाल। नेशनल इनकम मतलब क्या है? देखो नेशनल इनकम मतलब एक नेशन के अंदर जितने भी लोग हैं उतने सारे लोगों की इनकम को अगर आप जोड़ देते हो ना, सारे लोगों की इनकम को अगर आप जोड़ देते हो तो आपको नेशनल इनकम जानने को मिल जाती है। ये नेशनल इनकम होता है, ठीक है, समझ में आया? और पर कैपिटा इनकम और नेशनल इनकम में क्या डिफरेंस होता है? अगर मान लो जैसे यहाँ 5 लोग हैं, यहाँ 2 लोग हैं, तो यहाँ 2 लोगों ने जितना पैसा कमाया उस हिसाब से यहाँ की नेशनल इनकम छोटी रहेगी, यहाँ 5 लोगों ने पैसा कमाया तो यहाँ की नेशनल इनकम ज्यादा रहेगी, क्योंकि यहाँ 5 लोग भी तो हैं। ऐसे देखो ना, किसी एक परिवार में अगर 10 लोग कमाने वाले और एक परिवार में 2 लोग कमाने वाले हैं, तो दिखती बात है जहाँ 10 लोग कमा रहे हैं वहाँ ज्यादा ही दिखेगा पैसा। लेकिन सही मायने में अगर आपको पता लगाना है तो आपको नेशनल इनकम की जगह पर कैपिटा इनकम या फिर एवरेज इनकम निकालना चाहिए, जिसमें क्या होता है total income divided by total income divided by total population, ठीक है, तो जिससे आपको पर कैपिटा इनकम मिल जाती है, एवरेज इनकम मिल जाती है, ठीक है। यूएनडीपी यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है ना, यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम क्या है, यूनाइटेड नेशंस का इनिशिएटिव है जिसमें वो कंट्रीज को कंपेयर करते हैं on the basis of health, education and income. चलो भाई साहब, अब देखो जरा क्या-क्या क्वेश्चन आए हैं। तो इस, अगर इस पूरे पार्ट से अगर आप देखोगे क्वेश्चंस क्या-क्या आए हैं, तो क्वेश्चंस क्या-क्या आए हैं मैं, crude oil reserves are limited all over the world, मतलब वो लास्ट टॉपिक है सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट, उससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। If people continue to extract extract it at the present rate, the reserves would last only 35 to 40 years more. तो सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट वाला टॉपिक है, उसके कंटेक्स्ट में आपको आंसर देना शुरू करना पड़ेगा। ये 2019 में आया है सवाल, ठीक है। वैसे अगर आप देखोगे what may be development goal, what may be a developmental goal of girl who belong to rich urban family, 2019 का क्वेश्चन है। और मैं आपको बता रहा हूं क्या कि केस बेस्ड क्वेश्चंस में, केस बेस्ड क्वेश्चंस में, केस बेस्ड, ठीक है, केस बेस्ड क्वेश्चंस में आपको क्या देखने को मिलेगा, इस तरह के सवाल देखने को मिलेंगे कि अलग-अलग लोगों के अलग-अलग डेवलपमेंटल गोल्स क्या होते हैं। तो वो केस बेस्ड क्वेश्चंस में आपको सवाल देखने को मिल जाएंगे। वैसे average income is useful for comparison but it may hide disparity. Average income जो है कंपैरिजन के लिए अच्छी है, लेकिन वो डिस्पैरिटी हाइड करती है। तो आप एक एग्जांपल ले सकते हो, जैसे मैंने बताया था आपको 5 लोगों वाला एग्जांपल, ठीक है। तो हर वो चीज जो एग्जाम में पूछी जा रही है वो हमने कवर कर ली है यहाँ पे। हाँ, एक काम किया जाए, बाहर ठंड लग रही है, अंदर गर्मी लग रही है, समझ नहीं आ रहा क्या करूं। हम्म, डॉक्टर ने बोल दिया कि आ जाओ हॉस्पिटलाइजेशन कर देते हैं तुम्हारा, क्योंकि तुम ऐसे सही नहीं होगे, 7 दिन हो गया, बुखार बिगड़ गया है। मैंने बोला कि आज और मत करो, बस कल सुबह 7 बजे मैं हॉस्पिटलाइज हो जाऊंगा, <laughs> ठीक है। कल सुबह 7 बजे सेशन कंप्लीट करके तुम उधर जीत के आना, मेरे को उधर जीतना है, ठीक है। चलो <coughs> समझ में आया। Average income is useful for comparison but it hides disparity. तो उसमें क्या बताएगा कि एवरेज इनकम जो है, तो एवरेज इनकम से आप कंपैरिजन कर सकते हो, लेकिन डिस्पैरिटी हाइड होती है, तो वही एग्जांपल 4-5 लोगों वाला वो करके दे देना, ठीक। How to different, how do different persons have different developmental goals, explain with an example. तो वही डैम के एग्जांपल से बता सकते हो, डिफरेंट पीपल में हैव डिफरेंट डेवलपमेंटल गोल, तो वो ध्यान रखना। आगे बढ़े अगर अपन, तो क्या है, suggest any 3 ways to maintain body mass index, ठीक है। अब देखो ये ओपन एंडेड क्वेश्चन है, 2020 में पूछा गया। ओपन एंडेड कैसे, अब बॉडी मास इंडेक्स बताया गया है, लेकिन ये नहीं बताया गया कि कैसे मेंटेन करना। तो वही हेल्दी डाइट रखा जाए, हेल्थ पे ध्यान दिया जाए, ठीक है, आ, क्या बोल सकते हैं, अवेयरनेस क्रिएट किया जाए किस बारे में, अच्छा खाना ये वो सारी चीजें, ठीक, वो हो गया। फिर आगे बढ़ते हैं, why is sustainability important for development. तो सस्टेनेबिलिटी क्यों इंपॉर्टेंट है डेवलपमेंट के लिए, कि अगर सस्टेनेबिलिटी इंश्योर नहीं करोगे तो resources may not exist for long. तो ब्रॉडली आप देखोगे ना तो इस चैप्टर से 2-3 एरियाज हैं जहां से क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। सस्टेनेबिलिटी मतलब 2-3 एरियाज कौन कौन से हैं, तो एक ये सस्टेनेबिलिटी वाला हो गया, एक कंपैरिजन वाला हो गया एवरेज इनकम वाला, और एक स्टार्टिंग का हो गया डिफरेंट पीपल में हैव डिफरेंट डेवलपमेंटल गोल वाला, ठीक है। On what basis is the is the criteria used by United Nations Development Programme? United Nations Development Programme के द्वारा क्या क्राइटेरिया यूज किया जाता है, तो हेल्थ, एजुकेशन और इनकम। यूएनडीपी हेल्थ, एजुकेशन और इनकम को देखती है। वहीं अगर आप देखोगे क्या वर्ल्ड बैंक के द्वारा क्या किया जाता है, तो इनकम किया जाता है, वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट निकाली जाती है, ठीक है।
Money can not buy all the goods and services that you may need to live well, ये पब्लिक फैसिलिटीज के बारे में बता रहा है। तो ये 2020 के क्वेश्चन है सारे, 2020 के क्वेश्चन हो गए। उसके बाद में 2023 के क्वेश्चन देख लो, तो सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट पे क्वेश्चन आया 2023 में, सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट पे क्वेश्चन आया 2023 में, सेट 1 में, सेट 6 में, ठीक। तो अब उस हिसाब से अगर देखा जाए तो इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन-कौन से हैं, तो जैसे डिफरेंट पीपल में डिफरेंट डेवलपमेंटल गोल वाला एक आंसर ये हो गया, ठीक है। For development people look at a mix of goal, तो क्या, क्या होता है मिक्स ऑफ गोल कि हम सिर्फ इनकम नहीं देखते, इनकम के अलावा भी दूसरे डेवलपमेंटल गोल्स होते हैं, ठीक है। Criteria used by World Bank, तो वर्ल्ड बैंक के द्वारा इनकम क्राइटेरिया इस्तेमाल किया जाता है, एवरेज इनकम, ठीक है, और वो एवरेज इनकम के बारे में बताया गया, उसकी लिमिटेशन भी बताई गई है, क्या कि इट हाइड्स डिस्पैरिटी। तो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बन सकते हैं, जैसे बीएमआई भी डाल दिया है मैंने, खैर सस्टेनेबिलिटी का इशू क्यों इंपॉर्टेंट है तो वो भी डाल दिया है, ठीक है। अ, prove that there are other important developmental goals than income, तो इनकम के अलावा जो दूसरे इंपॉर्टेंट डेवलपमेंटल गोल्स है वो भी सारे यहाँ पे लिख दिए कि गोल्स अदर देन इनकम, ठीक है। पर कैपिटा इनकम क्या होता है, उसकी क्या लिमिटेशन है, how it can be used, तो पूरा का पूरा पर कैपिटा इनकम से जुड़ा हुआ जो क्वेश्चन आ सकता है। ये जो क्वेश्चंस मैं आप लोगों को दे रहा हूं ना, इन क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से याद कर लेना, वो बच्चे जिन्होंने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, ठीक। economics में ये सारे क्वेश्चंस आर प्रोमिनेंट, इनको आपको बहुत अच्छे से करना होगा। आगे बढ़ते हैं, what is human development, explain its indicator. Human development क्या है, तो human development can be seen as human centred approach towards the development, मतलब एक ओपन एंडेड क्वेश्चन है। तो जैसे ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट में हम वो देख रहे हैं ना कि ह्यूमन सेंट्रिक डेवलपमेंट की बात की जा रही है, जिसमें आपको क्या देखने को मिलता है कि सिर्फ इनकम से काम नहीं चलेगा, उनके फुलफिलमेंट के लिए, मतलब उनके वेलफेयरमेंट के लिए दूसरे भी क्राइटेरिया जैसे लिटरेसी, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, मतलब एजुकेशन और हेल्थ, उस पर फोकस किया जाना चाहिए, ठीक है। फाइनली ये चैप्टर हमारा हुआ कंप्लीट। बताओ क्लियर हुआ? जी ट्वेंटी पढ़ेंगे ना? ए ब्रेक का क्या करोगे? सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट एक बार बता दो sir please. Sustainability of development क्या कहती है बाबू, सुनो मेरी बात, कि आप डेवलपमेंट उस तरह से करो कि वो सस्टेनेबल रहे, मतलब रिसोर्सेस को ऐसे इस्तेमाल करना कि वो लंबे समय तक चल पाए, वो लंबे समय तक चल पाए और हम उन्हें क्या कर प-, क्या कर पाए कि मतलब पॉइंट ये कि development is the need of the hour, विकास तो करना ही होगा, तो विकास ऐसा करो कि जो क्या करे, जो लंबे समय तक चल, चीजों को चलाए सक-, चला सके। सस्टेनेबिलिटी का मतलब ये होता है कि इट शुड गो ऑन। चलो चलो आ जाओ, एक गेम खेलते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। सेक्शन, सेक्शन के एनाग्राम बनाओ, सेक्शन से क्या बन सकता है बताओ। हाँ ब्रेक नहीं दे रहा अभी, कोई ब्रेक की जरूरत नहीं मेरे हिसाब से, फटाफट कर लेते हैं। Section, what do you guys think about this, बताओ।
सेक्शन, सेक्शन से क्या बनेगा? टेंशन कहां से बन जाएगा? हाँ हाँ, टेंशन बन सकता है क्या? T E N, T E N S I O N, हाँ S I O, double N कहां है? टेंशन नहीं होगा। एक्शन, ए तो है ही नहीं ना बाबू, सेक्शन का। इलेक्शन, इलेक्शन में भी ई एल ई होता है, दो ई है ही नहीं। Notices, N O T I C E S, yes very good. Notices किसने लिखा था यार? बहुत बढ़िया, notices is the right answer. Collection कहां से बन जाएगा? तुम तो पिट जाओगे यार, कलेक्शन कहां से बन जाएगा? रिपेल्स, रिपेल्स का मतलब क्या बनेगा बताओ? रिपेल्स, रिपेल्स। सेशन कब होगा? कल सेशन सुबह होगा। देखो एक काम करते हैं अपन, एक्सट्रीम्स में नहीं जाते ना, चार पे जाते ना पांच पे जाते हैं, अपन साढ़े चार रख लेते हैं, क्या बोलते हो, है ना? रिपल का पिंपल है, पिंपल नहीं होगा इसमें, ठीक है। स्लीपर्स हो सकता है, S L I double P E R, sleeper, हाँ स्लीपर हो गया, स्लीपर। आर है तो आर है ही नहीं यार, लेकिन आर आगे है तो सही। स्लीपर, स्लीपर हो जाएगा, स्लीपर। चार्म का बताओ, चार्म का क्या बनेगा? फुल सिलेबस के लिए मैंने आज तुम्हें एक एनसीईआरटी हाईलाइट का वीडियो दिया ना सुबह। मार्च, एम ए मार्च, चार्म का March, M A R C H March, ठीक है। डॉर्मिटरी, ठीक है, डॉर्मेट्री, डॉर्मेट्रीज होती है ना जो डॉर्मेट्रीज, उसका क्या बनेगा बताओ, फटाफट बताओ। डॉ-, डॉर्मेट्री का मार्च तो बना दिया, सही बनाया तुमने, डॉर्मेट्री का क्या बनेगा? टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म का मतलब ये था बाबू कि आपको देखने को मिलता है इंडिपेंडेंस। डोरेमोन तो नहीं होगा, ठीक है, ये, ये तो मुझे भी समझ ही नहीं आ रहा इसका क्या बनेगा, ठीक है। ज्योमेट्री जी तो है नहीं ना बाबू, डॉर्मेट्री में जी, जी तो है ही नहीं। चलो मैरिड का बता दो, डॉर्मेट्री का तो नहीं समझ में आ रहा, ज्योमेट्री जी तो होना चाहिए, जी है ही नहीं उसमें। हम्म, मैरिड का बता दो, मैरिड, ठीक है। एडमायरर्स, एडमायरर्स, हाँ एडमायरर, हम्म, एडमायरर हो जाएगा मेरिट का। चलो सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी अगला चैप्टर, ठीक है, अगला चैप्टर है sectors of the Indian economy. तो अब sectors of the Indian economy की अगर हम बात करें तो ये I have doubt in the sharing of power between union state basic to the structure of constitution India. हाँ, क्योंकि आप देखोगे हमारे यहाँ union list, state list, concurrent list है, ठीक है, एक बढ़िया सी स्माइल दे दो, सेटिस्फेक्शन मिल जाएगा, ठीक है। Why did Prussia fought a war with France even though they were allies for the Germany? Prussia fought a war with France. ये कब की बात है? यूरोप में पता है, यूरोप में बहुत खून खराबा रहा है। और जैसे प्रूशिया ने फ्रांस के साथ वॉर कब लड़ी? 1871 वाले टाइम पीरियड में। अलाइज तो वो 1914 में बने, 50 साल में पीढ़ियां की पीढ़ियां गायब हो गई होगी, ठीक है। अब आ जाओ sectors of Indian economy. Chapter को ब्रॉडली हम तीन कैटेगरीज में देखते हैं। तीन कैटेगरीज में कैसे देखते हैं चैप्टर को ब्रॉडली? तो जैसे अगर आप देखोगे तो हम सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी की अगर हम बात करें तो प्राइमरी सेक्टर हो गया, एक सेकेंडरी सेक्टर हो गया, एक टर्शियरी सेक्टर हो गया। ये हो गया रॉ मटेरियल के हिसाब से या फिर आउटपुट के हिसाब से अगर आप देखोगे तो सेक्टर्स को प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी के हिसाब से क्लासिफाई कर लोगे। वैसे अगर आप देखोगे सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी तो प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी को डिटेल में समझाया गया है। इंडिया में भी प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी इकोनॉमी कैसे काम कर रही है वो सब समझाया गया है। उसके अलावा भी जैसे आप देखोगे तो इकोनॉमी को आप वर्किंग कंडीशंस के हिसाब से क्लासिफाई कर सकते हो। वर्किंग कंडीशंस के हिसाब से आप ऑर्गेनाइज्ड और अनऑर्गेनाइज्ड में क्लासिफाई कर देते हो। वैसे आप ओनरशिप के हिसाब से भी क्या कर सकते हो, ओनरशिप के हिसाब से भी क्लासिफाई कर सकते हो। और ओनरशिप के हिसाब से आप जो क्लासिफाई करते हो तो उसमें क्या होता है, प्राइमरी और सेकेंडरी, प्राइमरी और सेकेंड नहीं, पब्लिक और प्राइवेट उसमें क्लासिफाई किया जा सकता है, ठीक है, पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर, ठीक है, पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर में क्लासिफाई किया जा सकता है। समझ गए, गॉट इट। चलो भाई, तो अब अगर हम बात करें प्राइमरी सेक्टर क्या होता है, ध्यान रखना क्या होता है, इसमें जो सवाल आएंगे तो वो कैसे सवाल आएंगे कि किसी एक इकोनॉमिक एक्टिविटी को दे देंगे आपको और बोल देंगे कि प्राइमरी की है, सेकेंडरी की, टर्शियरी की है। ऑब्जेक्टिव में ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। उसके अलावा जैसे अगर आप देखोगे ना, उसके अलावा आप देखोगे तो पहले प्राइमरी को अगर समझा जाए कि प्राइमरी होता क्या है, तो प्राइमरी सेक्टर वो सेक्टर है जिसमें आपको क्या देखने को मिलता है, जिसमें आपको देखने को मिलता है कि आप एग्रीकल्चरल सेक्टर, मतलब एग्रीकल्चर और एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, उन्हें प्रोड्यूस कर रहे हैं, वो प्राइमरी सेक्टर कहलाता है, ठीक है। और जब नेचर से आप प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करते हैं तो वो दूसरे प्रोडक्शन प्रोसेस में प्राइमरी बेस बनाता है, इसीलिए उसे प्राइमरी सेक्टर कहा जाता है, उसे एग्रीकल्चर सेक्टर भी कहा जाता है। इसमें सारे के सारे नेचुरल रिसोर्सेज का इस्तेमाल होता है। तो ये तो हुआ एक प्राइमरी सेक्टर। दूसरा सेक्टर होता है सेकेंडरी सेक्टर। सेकेंडरी सेक्टर मतलब क्या है, जिसे हम इंडस्ट्रियल सेक्टर भी कहते हैं, जिसमें हम जो रॉ मटेरियल नेचुरल रिसोर्सेज जो मिले हैं, नेचुरल प्रोडक्ट्स जो मिले हैं, ठीक है, उन नेचुरल प्रोडक्ट्स को चेंज करते हैं फिनिश्ड गुड्स में, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के थ्रू उनका जब फॉर्म चेंज करते हैं तो वो सेकेंडरी सेक्टर कहलाता है। और एक होता है टर्शरी सेक्टर। टर्शरी सेक्टर मतलब क्या कि जो सर्विस सेक्टर होता है, जिसमें आपको क्या देखने को मिलता है, जिसमें आपको देखने को मिलता है कि आप प्राइमरी और हो सकता है टर्शरी सेक्टर में आप कुछ प्रोड्यूस ना कर रहे हो, लेकिन टर्शरी सेक्टर प्राइमरी और सेकेंडरी की ग्रोथ में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये होता है तीसरा टर्शरी सेक्टर। तो ये तीन सेक्टर्स है इकोनॉमी के, तीनों सेक्टर्स ध्यान रहेंगे। इनके एग्जाम्पल तो जैसे अगर आप देख लेंगे फिशिंग हो गया, एग्रीकल्चर हो गया, सब प्राइमरी में आ जाएगा, मैन्युफैक्चरिंग हो गया, गुड्स का बनाना हो गया, फैक्ट्रीज हो गई, इंडस्ट्रीज हो गई, ये सब सेकेंडरी में आ जाएगी। टर्शरी, मुझे नींद भी आ रही बहुत तेज, रात भर नींद नहीं आई क्योंकि, ठीक है। तो टर्शरी सेक्टर की अगर हम बात करें तो टर्शरी सेक्टर जैसे जो होता है तो वो क्या होता है, टर्शरी सेक्टर में आपको देखने को मिलता है कि टर्शरी सेक्टर में जो सर्विसेज होती है, ठीक है, जो सर्विसेज होती है वो टर्शरी सेक्टर का पार्ट कहलाएंगी। तो वो सर्विसेज में जैसे डॉक्टर, इंजीनियर्स वगैरह भी हो जाते हैं, ट्रांसपोर्टेशन भी हो जाता है, बैंकिंग भी हो जाता है, ये सारा सब कुछ क्या है, टर्शरी सेक्टर हो जाता है, ठीक है। तो ये तीन सेक्टर ध्यान रखना है आपको। अब ये तीनों सेक्टर्स को अगर आप कंट्री के अंदर देखो, फटाफट फटाफट कर लेते हैं। पॉइंट ये होगा कि नोट्स के थ्रू आप क्या करना, रिकॉल करना चीजें, ठीक है, नोट्स के थ्रू आप क्या करना, चीजें रिकॉल करना, ठीक है। मैं तुम्हें पीडीएफ दे ही दूंगा वैसे। तो अब अगर आप तीनों सेक्टर्स को कंपेयर करोगे, कंट्री में प्राइमरी सेक्टर चल रहा है, सेकेंडरी चल रहा है, टर्शरी सेक्टर चल रहा है, तो वो आगे आपको समझ में आएगा अभी। लेकिन उसके पहले अगर आप देखेंगे तो तीनों ही सेक्टर में क्या हो रहा है, तीनों ही सेक्टर में कितना प्रोडक्शन कहां हो रहा है, तो हम देखेंगे कि प्राइमरी सेक्टर में फॉर एग्जांपल गेहूं प्रोड्यूस हो रहा अगर, तो गेहूं के कण एक एक दाने जो है, तो एक एक दाने के हिसाब देखेंगे तो करोड़ों दाने प्रोड्यूस हो रहे हैं। तो क्या प्राइमरी सेक्टर सबसे आगे है क्या? नहीं। हम जैसे देख रहे हैं कि किसी ने नारियल पानी अगर मान लो, ठीक है, नारियल पानी वाले ने नारियल का ढेर लगा के रखा, उसके पास में दस हजार नारियल होंगे, ठीक है, एक हाइपोथेटिकल फिगर ले रहे हैं अपन। और वहीं पे आप देख रहे हैं कि किसी कार के शोरूम में जो सेकेंडरी सेक्टर में आती है कार मैन्युफैक्चरिंग, वहां पे दो कार बनी है, तो बोलेंगे यहाँ तो दो ही है, यहाँ तो दस हजार नारियल है, तो ये ये बढ़िया होगा, ये ज्यादा होगा। लेकिन आप इसीलिए आपको ध्यान रखना होगा कि जब आप सेक्टर्स को कंपेयर करते हैं ना, तो सेक्टर्स के कंपैरिजन में आप नंबर्स नहीं लिखते हैं कि किस सेक्टर में कितना प्रोडक्शन हो रहा है, आप नंबर ऑफ गुड्स से नहीं कंपेयर करते हो, आप वैल्यू ऑफ गुड्स से कंपेयर करते हो, ठीक है। तो पहली चीज तो ये ध्यान रखना कि जब हम तीनों सेक्टर्स के कंपैरिजन की बात करते हैं तो नंबर्स पे फोकस नहीं किया जाता है, फोकस किया जाता है वैल्यू पे, ठीक है, वैल्यू ऑफ गुड्स पे फोकस किया जाता है रादर देन नंबर्स। अगर आप देखेंगे यहीं पे तो तीनों सेक्टर्स में एक प्रोमिनेंट शब्द निकल के आता है क्या, कि कोई भी प्रोडक्शन प्रोसेस कैरी आउट किया जा रहा है, जैसे बिस्किट को बनाया जा रहा है, तो बिस्किट बनाने के लिए क्या होगा कि आपको गेहूं, आटा, चावल, दाल, जो जो भी लगना है, दाल तो नहीं लगेगी, ठीक है, गेहूं लगेगा, तेल लगेगा, शुगर लगेगा। तो ये क्या है, ठीक है, जैसे अगर आप देखोगे तो ये क्या है, ये रॉ मटेरियल है बिस्किट प्रोडक्शन का। अब इस बिस्किट प्रोडक्शन में अगर बिस्किट बनता है, बिस्किट बनने के बाद में जैसे आपको क्या देखने को मिलता है कि बिस्किट का पैकेट दस रुपए का अगर आ रहा है, तो दस रुपए के बिस्किट के पैकेट की कॉस्ट के अंदर ऑलरेडी आपको क्या देखने को मिल रहा है, ऑलरेडी आपको देखने को मिल रहा है कि गेहूं का कॉस्ट, तेल का कॉस्ट, शुगर का कॉस्ट इंक्लूडेड है, ठीक है। और गेहूं, तेल और शुगर जो है ना, तो ये क्या है, ये इंटरमीडिएट गुड्स है, ठीक है, ये इंटरमीडिएट गुड्स है। क्यों? क्योंकि इन सारे गुड्स के मिलने से ही क्या बनता है, एक फाइनल गुड्स बनते हैं, ठीक है, फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज बनते हैं। तो जब तीनों सेक्टर्स को कंपेयर करने की बारी आती है तब आपको ध्यान रखना होगा क्या कि इंटरमीडिएट गुड्स जो है, इंटरमीडिएट गुड्स की value final goods and services में ऑलरेडी इंक्लूडेड होती है, और इंटरमीडिएट गुड्स जो है तो they makes up the final goods and services की उनके कॉम्बिनेशन से फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज बनते हैं, ठीक है। तो इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू ऑलरेडी इंक्लूडेड होती है, इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू ऑलरेडी इंक्लूडेड होती है फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज में। एग्जाम्पल जैसे बिस्किट प्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो उसमें गेहूं और दस रुपए का जो कॉस्ट आ रहा है ना, तो दस रुपए के अंदर गेहूं का, शक्कर का, तेल का कॉस्ट ऑलरेडी इंक्लूडेड रहता है, ठीक है। The sum of the value of final goods and services. अब हाँ, तो ये ये ध्यान रहेगा क्या कि हम वैल्यू से अलग-अलग सेक्टर्स को कंपेयर करते हैं और वैल्यू भी जो रहती है तो फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू ही इंक्लूड की जाती है, इंटरमीडिएट गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू इंक्लूड नहीं की जाती है। अभी मैं इसको और अच्छे से समझाऊंगा कि क्यों इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू, वैल्यू को इंक्लूड नहीं किया जाता है, ठीक है। तो अब जैसे अगर आप देखोगे कि फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज से हम कंपेयर करना शुरू करते हैं, फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज के बेसिस पे हम देखते हैं कि प्राइमरी सेक्टर ने कितना प्रोड्यूस किया, सेकेंडरी सेक्टर ने कितना प्रोड्यूस किया, टर्शियरी सेक्टर ने कितना प्रोड्यूस किया, ठीक है। तो, तो उस केस में क्या होता है कि जब हम प्राइमरी सेक्टर के final goods and services, secondary sector के फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज और टर्शियरी सेक्टर के फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज तीनों को ऐड कर देते हैं ना, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी तीनों सेक्टर के फाइनल गुड्स एंड सर्विस को जब ऐड कर देते हैं तो तीनों सेक्टर के फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज को ऐड करने पे हमें क्या मिलता है, तीनों सेक्टर के फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज को ऐड करने पे हमें मिलता है आ, क्या बोलते हैं अपना जीडीपी, ठीक है, दिमाग को चढ़ गया भाई, <laughs> ठीक है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट मिलता है, ठीक है। तो the sum of the value of final goods and services produced in the country during a particular year. तो जब आप final goods and services, final goods and services के वैल्यू को ऐड करते हैं in all the three sectors, ठीक है, इन अ पर्टिकुलर ईयर, एक साल के अंदर का, तो वो आपको क्या देता है, वो आपको देता है जीडीपी, ठीक है। तो उससे आपको क्या मिलती है, जीडीपी के बारे में पता चलता है कि आपकी इकोनॉमी कितनी बड़ी है, आपकी जीडीपी कितनी बड़ी है, ठीक है, समझ में आया, ठीक है।
गॉट इट, समझ में आया कि नहीं? ठीक है, तो तीनों sector primary, secondary, tertiary sector, तीनों सेक्टर्स के कंपैरिजन, कंपैरिजन के बाद में इंटरमीडिएट गुड्स, इंटरमीडिएट गुड्स के बाद में जीडीपी क्या होता है, ये यहां तक अगर चीजें समझ में आई तो अब आगे देखते हैं अपन कि ये एक सवाल है हमारे पास अभी, हम बचा के रखा अपन ने इसको कि फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज के जब हम बात करते हैं फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की, तो इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू को क्यों नहीं जोड़ते, क्योंकि इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू ऑलरेडी इंक्लूडेड रहती है, वो अभी मैं आपको समझाऊंगा। उसके अलावा भी जैसे आप देखोगे ना तो हिस्टोरिकल आपको एक शिफ्ट देखने को मिला है कि हर इकोनॉमी शुरुआत में प्राइमरी सेक्टर, हर इकोनॉमी में शुरुआत में प्राइमरी सेक्टर डोमिनेट करता है, फिर हर इकोनॉमी में सेकेंडरी सेक्टर डोमिनेट करता है, और फिर धीरे से हर इकोनॉमी में टर्शियरी सेक्टर डोमिनेट करता है। तो एक पैटर्न चलता है कि प्राइमरी सेक्टर पहले, हर इकोनॉमी इनिशियल लेवल पे एग्रीकल्चरल बेस्ड इकोनॉमी रहती है, कोई भी कंट्री में देख लो आप, तो शुरुआत में सब खेती करते हैं, फिर जब खेती करने के बाद में एक्स्ट्रा प्रोडक्शन होता है, एक्स्ट्रा प्रोडक्शन होने के बाद में आ, कह सकते हैं कि एक्स्ट्रा प्रोडक्शन होने के बाद में लोग जो रहते हैं तो चीजों को प्रोसेस करना शुरू करते हैं, तो वो सेकेंडरी सेक्टर की तरफ मूव करते हैं, और सेकेंडरी सेक्टर के बाद में आपको क्या देखने को मिलता है, एट दी एंड जब कंट्रीज में इकोनॉमिक डेवलपमेंट बहुत हो जाता है, ठीक है, तो वो इकोनॉमी फिर क्या रहती है, सर्विस बेस्ड इकोनॉमी बन जाती है, तो वहां पे टर्शियरी सेक्टर डोमिनेट करता है, ठीक है। टर्शियरी सेक्टर जो है, तो टर्शियरी सेक्टर क्या दर्शाता है, tertiary sector level of development दर्शाता है कि जो डेवलप्ड कंट्रीज है वहां टर्शियरी सेक्टर प्रोमिनेंट रहेगा, ठीक है। जैसे ये हीरा ठाकुर का एक एग्जांपल है कि पहले वो प्राइमरी सेक्टर में था, फिर सेकेंडरी सेक्टर में गया, ध्यान आया, फिर वो टर्शियरी सेक्टर में सर्विस देने लगा था। तो इसके आप, इससे आपको ये ध्यान रहेगा कि हिस्टोरिकल चेंज जो होता है सेक्टर्स में कैसा होता है, ऐसे ही होता है, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी होता है। अब आ जाओ उसी चीज पे कि why only final goods and services are included, ठीक है, आ, या फिर why only final, why, why are only final goods and services counted, क्यों? क्योंकि इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू ऑलरेडी इंक्लूडेड रहती है। अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। एक थे अक्षय कुमार, ठीक है, खतरों के खिलाड़ी। तो अगर आप देखोगे तो अक्षय कुमार खतरों के खिलाड़ी जंगल में गए, जंगल में जाके तोड़ के वहां से लाए एलोवेरा, ठीक है। तो अब उन्होंने एलोवेरा तोड़ के लाए, तो एलोवेरा तोड़ के लाने पे जो एलोवेरा था वो रॉ मटेरियल है, ठीक है, रॉ मटेरियल है, तो वो एलोवेरा उन्होंने खुद भी लगाया अपने चेहरे पे और हीरो बन गए फिर। और उसके बाद में वो एलोवेरा जिसे तोड़ के लाए तो वो तीस रुपए का था। बहुत अच्छे से समझा रहा हूं कि why only final goods and services are counted, why the value of intermediate goods is not counted in calculating GDP, ठीक है, इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू फाइनल गुड्स में कैसे ऑलरेडी इंक्लूडेड रहती है वो समझा रहा हूं कि जीडीपी में हम सिर्फ फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज ही क्यों इंक्लूड करते हैं। तो अक्षय कुमार गए जंगल में, जंगल से एलोवेरा तोड़ के लाए, तो उन्होंने एलोवेरा तीस रुपए में फिर क्या किया, उन्होंने एलोवेरा तीस रुपए में क्या किया, ये एलोवेरा तोड़ के लाए, उन्होंने तीस रुपए में एलोवेरा क्या दिया, बाबा रामदेव को दे दिया, ठीक है। तो बी से बाबा रामदेव। अब बाबा रामदेव ने क्या किया, बाबा रामदेव ने तीस रुपए में एलोवेरा लिया और बाबा रामदेव ने एलोवेरा को प्रोसेस किया, एक पैकेट में बंद कर दिया और सौ रुपए का बना दिया, ठीक है। चलो बाबा रामदेव ने सत्तर रुपए का बनाया, ठीक है। अब बाबा रामदेव ने सत्तर रुपए का बना लिया, अब एक सी से चंदू सेठ हो गए, तो वो सत्तर रुपए का एलोवेरा चंदू सेठ के पास गया और चंदू सेठ ने क्या किया, चंदू सेठ ने एलोवेरा अपनी दुकान पे जो रखा है तो वो वो सौ रुपए में बेचेगा, समझना बहुत अच्छे से, वो वो सौ रुपए में बेचेगा चंदू सेठ, ठीक है। और वो एलोवेरा लगा के आप खुश हो जाओगे ऐसे, ठीक है, आप नहीं भी लगाओगे तो जैसे हो वैसे बहुत सुंदर हो, समझ में आई मेरी बात। तो पॉइंट क्या है कि अब जैसे अगर आप इस पूरी प्रोसेस को देखेंगे तो कस्टमर ने एट दी एंड कितना रुपए पे किया था, सौ रुपए पे किया। तो ये फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज को इंक्लूड कर रहे हैं। अगर आप मान लो कि इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स को भी ऐड करना चालू कर दोगे ना तो, तो कैसा हो जाएगा, जीडीपी में आपको क्या देखने को मिलेगा कि अक्षय कुमार बोलेगा तीस मेरे थे, बाबा रामदेव बोलेंगे सत्तर मेरे थे, और चंदू सेठ बोलेगा कि सौ मेरे थे। तो इससे होगा क्या कि ऐसे में तो दो सौ रुपए दिख रहा है कि जीडीपी में दो सौ रुपए का प्रोडक्शन हुआ, लेकिन कंज्यूमर ने तो एट दी एंड सौ ही रुपए दिया, कंज्यूमर ने एट दी एंड क्या किया, सौ रुपए ही दिया ना। तो अब उस चीज को समझना कि हम जब भी जीडीपी कैलकुलेट करते हैं तो जीडीपी में हम सिर्फ फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज को ही इंक्लूड करते हैं, value of final goods and services he include होती है। क्यों? क्योंकि इंटरमीडिएट प्रोडक्ट की वैल्यू उस फाइनल गुड्स की वैल्यू में ऑलरेडी इंक्लूडेड रहती है। प्रॉब्लम ऑफ डबल काउंटिंग हो जाएगी। डबल काउंटिंग कैसे हो जाएगी कि अगर आप तीस को भी गिनोगे अलग, सत्तर को भी गिनोगे, सौ को भी गिनोगे, तो इस सौ के अंदर ये सत्तर और तीस तो ऑलरेडी इंक्लूडेड है ना। तो इसीलिए जीडीपी में हम फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज को इंक्लूड करते हैं। समझ में आया? समझ में आया कि नहीं? दिस इज बिजनेस. <laughs> ठीक है, got it? Give me a thumbs up अगर समझ में आया कि क्यों सिर्फ फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज को इंक्लूड किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्राइमरी, सेकेंडरी और tertiary sector in India. Facts बता रहा हूं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, समझना बहुत अच्छे से कि जैसे अगर आप देखेंगे कि इंडिया में प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी सेक्टर के क्या हालचाल है, तो हालचाल आपको ये देखने को मिलते हैं कि प्रोडक्शन की जब बात आती है ना, तो इंडिया में टर्शरी सेक्टर का प्रोडक्शन बहुत बड़ा है over the period of time. ये, ये बार ग्राफ देखोगे जैसे तो आपको समझ में आएगा 1973-74 के टाइम पीरियड में क्या है कि प्रोडक्शन उतना ज्यादा नहीं था, ठीक है, और जितना कम हमारी जीडीपी थी उतनी, उतनी कम जीडीपी में भी सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन किसका था, प्राइमरी सेक्टर का था। फिर क्या होता है 2013-14 में हमारी जीडीपी बढ़ गई, I am a Complan boy. तो अब क्या हो रहा है कि हमारी जो जीडीपी बढ़ी है ना, इस बड़ी जीडीपी में आपको क्या देखने को मिलेगा कि ओवरऑल सबका प्रोडक्शन बढ़ा है, प्राइमरी का भी बढ़ा है, सेकेंडरी का भी बढ़ा है, लेकिन जो एक्सपोनेंशियल ग्रोथ टर्शरी सेक्टर ने ली है टर्शरी सेक्टर की सर्विसेज जो होती है ना, मतलब सर्विस सेक्टर जो है, सर्विस सेक्टर बहुत तेजी से ग्रो करा है, समझ में आया। तो प्रोडक्शन की अगर हम बात करें हम, तो प्रोडक्शन में क्या बताया गया है कि प्रोडक्शन जो है हमारे primary, secondary, tertiary sector in India की अगर बात की जाए तो प्रोडक्शन जो है टर्शरी सेक्टर में सबसे ज्यादा बड़ा है। ठीक, ग्राफ समझ में आया ना, ग्राफ से समझ में आया कि नहीं कि किस सेक्टर में, ठीक है, ठीक है, किस सेक्टर में आपको ग्रोथ देखने को मिली, तो टर्शरी सेक्टर में ग्रोथ देखने को मिली। लेकिन, लेकिन उसी के पैरेलल अगर आप जाओगे, उसी के पैरेलल अगर आप बात करोगे एम्प्लॉयमेंट, देखो ये है जीडीपी में कंट्रीब्यूशन किस सेक्टर का है, तो जीडीपी में कंट्रीब्यूशन सबसे ज्यादा है प्राइमरी सेक्टर का, और जीडीपी में कंट्रीब्यूशन सबसे ज्यादा आज की स्थिति में टर्शरी सेक्टर का है, जो हमने इस ग्राफ पे देख लिया है ना। अब बात करते हैं किस चीज की, अब बात करते हैं अपन एम्प्लॉयमेंट की, कि काम लोग कहां कर रहे हैं। तो काम अगर जैसे अगर आप देखोगे ना, तो वही 77, 78 में, 1977, 78 में सबसे ज्यादा लोग काम कर रहे थे कहां, सबसे ज्यादा लोग काम कर रहे थे प्राइमरी सेक्टर में, और आज भी सबसे ज्यादा लोग काम कर रहे हैं प्राइमरी सेक्टर में, 44% लोग। अब सवाल ये आता है कि ये तो सर विडंबना हो गई, कैसी विडंबना हो गई? ये एक डाइकोटॉमी आपको देखने को मिल रही है, ठीक है, जिसमें आपको ये देखने को मिल रहा है क्या कि प्रोडक्शन में तो टर्शरी सेक्टर जो है, टर्शरी सेक्टर बहुत ग्रो कर गया, लेकिन जब एम्प्लॉयमेंट की बात आती है तो एम्प्लॉयमेंट में पहले भी प्राइमरी सेक्टर में लोग काम कर रहे थे, अभी भी प्राइमरी सेक्टर में ही काम कर रहे हैं लोग। तो यहां एम्प्लॉयमेंट में सिमिलर शिफ्ट क्यों नहीं देखने को मिला आपको कि एम्प्लॉयमेंट में भी आज भी टर्शरी सेक्टर में सबसे ज्यादा लोग काम करना चाहिए, क्योंकि जीडीपी में टर्शरी सेक्टर का सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन है, है कि नहीं? तो why the similar shift has not taken place in employment. अब आपको यहां से दो क्वेश्चन निकल के आते हैं। क्या दो क्वेश्चन निकल के आते हैं? पहला क्वेश्चन तो ये निकल के आता है कि what is the reason behind the growth in, ठीक है, ठीक है, ऐसा चमकना था कि ऐसा सिमिलर शिफ्ट इन एम्प्लॉयमेंट क्यों नहीं देखने को मिला। तो अब जैसे अगर आपको मैं बताऊं ये सिमिलर शिफ्ट इन एम्प्लॉयमेंट क्यों नहीं देखने को मिला, तो दो क्वेश्चन निकल के आते हैं। पहला क्वेश्चन तो ये निकल के आता है कि what is the reason why still most of the people are employed in primary sector, why the similar shift has not taken place in another, uh, two sectors, ठीक है, ये हो गया एक। दूसरा जैसे अगर आप देखोगे सवाल जो निकल के आता है वो ये निकल के आता है what is the reason behind the growth in the tertiary sector. Tertiary sector में जो ग्रोथ हुई है तो उस ग्रोथ के पीछे का रीजन क्या है। दो सवाल आएंगे, ठीक है, समझ में आया? दो सवाल आएंगे, दोनों सवाल समझ में आए कि नहीं? मैं जितना पूछ रहा हूं पहले उतना बताऊं। दो तरह के सवाल आएंगे कि सिमिलर शिफ्ट आपको देखने को नहीं मिलता है, तो क्यों नहीं देखने को मिलता है, और दूसरा टर्शियरी सेक्टर में ग्रोथ क्यों हुई है, ठीक है। अब अगर अपन आगे बढ़ते हैं तो वाई वाई दोनों में है, ठीक। तो ये पॉइंटर्स ध्यान रखना, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे क्वेश्चन बनता ही बनता है, ठीक है, इससे क्वेश्चन बनता ही बनता है। क्या बनता है क्वेश्चन ही क्वेश्चन, तो क्वेश्चन ये बनता है कि what is the reason behind the growth in the tertiary sector, ठीक है, why tertiary sector is growing in India. सवाल वैरूप्य होता है, कितने भी अलग-अलग तरह से सवाल पूछे जा सकते हैं। तो अगर देखेंगे कि टर्शियरी सेक्टर में क्यों ग्रोथ हुई है, तो उसके पीछे का कारण है, पहला कारण है कि एसेंशियल सर्विसेज आर रिक्वायर्ड। कुछ सर्विसेज जैसे पुलिसिंग हो गया, कुछ सर्विसेज जैसे, अ, वाटर सप्लाई हो गया, ये, ये सारी सर्विसेज है, ठीक है, ये सर्विसेज, सर्विसेज है तो टर्शियरी सेक्टर में आएंगी, और ये सारी सर्विसेज एसेंशियल है, ये सारी सर्विसेज बहुत एसेंशियल है, और ये सर्विसेज का तो होना तय है कि ये सर्विसेज तो होना ही प-, होना ही चाहिए। तो ये एसेंशियल सर्विसेज है, और इन एसेंशियल सर्विसेज का, अ, मतलब जैसे अगर आप देखोगे तो ये सारी सर्विसेज एसेंशियल सर्विसेज और एसेंशियल सर्विसेज का तो होना तय है। तो इसी के चलते क्या देखने को मिलता है कि सरकार भी इन पे पैसा खर्च करती है। तो एक कारण ये हो गया टर्शियरी सेक्टर की ग्रोथ का कि there are certain services which are very essential, तो उनका ग्रोथ तो होना है ही है। दूसरा कारण क्या हो गया, दूसरा कारण ये होता है कि जैसे जैसे प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर ग्रो करेगा ना, तो वो टर्शियरी सेक्टर की ग्रोथ होगी ही होगी। एक एग्जांपल देता हूं तुम्हें मैं, क्या कि जब प्राइमरी सेक-, अ, प्राइमरी सेक्टर और सेकेंडरी सेक्टर आगे बढ़ेगा तो टर्शियरी सेक्टर दोनों सेक्टर की ग्रोथ पे डिपेंडेंट है, टर्शियरी सेक्टर दोनों सेक्टर पे डिपेंडेंट है, तो टर्शियरी सेक्टर तो ऑटोमेटिकली ग्रो करेगा ही। जैसे मान लो खूब प्रोडक्शन हुआ प्राइमरी सेक्टर में, खूब उस प्रोडक्ट जैसे खूब टमाटर प्रोड्यूस हुए तो खूब टमाटर से खूब सारा केचप बनेगा, तो अब खूब सारे टमाटर से खूब सारा केचप बनाने के लिए खूब सारा ट्रांसपोर्टेशन भी तो करना पड़ेगा ना। तो अगर प्राइमरी सेक्टर और सेकेंडरी सेक्टर ग्रो करेगा तो टर्शियरी सेक्टर तो ग्रो करेगा ही करेगा, ठीक। तो with the growth of primary and secondary sector there is the growth of tertiary sector, ठीक है। The rise in income leads to more service consumption. अब क्या होगा, तीसरा रीजन समझना, ठीक है। तीसरा रीजन क्या है, तीसरा रीजन ये है कि अगर मान लो कि लोगों की इनकम बढ़ेगी तो लोग ज्यादा से ज्यादा सर्विस कंज्यूम करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे बाहर खाना जाना शुरू कर दिया लोगों ने, पहले लोगों के पास पैसे नहीं रहते थे तो लोग बाहर खाते ही नहीं थे, पहले लोग बाहर बहुत कम खाते थे, लेकिन अब क्या है, लोगों का इनकम लेवल बढ़ा तो लोगों ने बाहर खाना ज्यादा शुरू कर दिया, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये चीज समझना होगी कि there is rise in the income level of income level, uh, there is rise in the income which leads to more service consumption, ठीक है, जिससे सर्विसेज और ज्यादा, अ, अफोर्ड करते हैं लोग। जैसे पहले लोगों की इनकम नहीं होती थी तो जिम जाते थे, सरकारी जिम चले जाते थे पचास रुपए में, लेकिन अब क्या होता है कि लोगों की जब इनकम बनती है तो नहीं, अच्छी जिम जाएंगे, प्राइवेट ट्रेनर रखेंगे, समझ में आ रहा है। तो केस क्या है कि with the rise in the level of income people will afford more and more services, लोगों को और ज्यादा से ज्यादा सर्विसेज चाहिए रहेंगी, ठीक है। तीसरी चीज आपको क्या देखने को मिलती है, मतलब चौथा रीजन देखने को मिलता है कि इमरजेंस ऑफ न्यू सर्विसेज।
Over the period of time service sector boom करा है। सर्विस सेक्टर कैसे बूम करा है कि बहुत सारी नई सर्विसेज आई है, जैसे इंटरनेट आ गया, ठीक है, वही वाली लाइन है क्या कि आज से पचास साल पहले इंटरनेट जैसा कुछ नहीं था और आज इंटरनेट के अलावा कुछ नहीं है। तो कुछ कुछ न्यू सर्विसेज इमर्ज हुई है जिन कारणों से आपको क्या देखने को मिलता है, आज आप देखोगे तो पूरे सर्विस सेक्टर में IT sector सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर है, ठीक है, IT sector सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना होगी कि कुछ सर्विसेज एसेंशियल होती हैं, इस कारण से सर्विस सेक्टर ग्रो कर रहा है। प्राइमरी सेकेंडरी सेक्टर ग्रो करेगा तो टर्शरी ग्रो करेगा ही करेगा। तीसरा पॉइंट, जैसे जैसे लोगों का इनकम लेवल बढ़ेगा वैसे वैसे आपको क्या देखने को मिलेगा, जैसे जैसे लोगों का इनकम लेवल बढ़ेगा वैसे वैसे लोग ज्यादा से ज्यादा सर्विसेज अफोर्ड करेंगे, कंज्यूम करेंगे। और चौथा क्या है, सर्टन न्यू सर्विसेज इमर्ज हुई है, और ये जो कुछ नई सर्विसेज इमर्ज हुई है तो इन नई सर्विसेज में आपको क्या देखने को मिलता है कि जिससे टर्शरी सेक्टर का ग्रोथ हुआ है, जैसे IT एक एग्जांपल हो गया। समझ में आ गया यहां तक? तो एक सवाल का जवाब मिला तुम्हें, और ये सवाल तुम देखोगे अभी कितना, कितनी बार पूछा गया सीबीएसई के द्वारा, तुम देख के चक्कर आ जाएंगे तुम्हें, ठीक है। अगर तुम देखोगे तो ये सवाल कितनी बार पूछा गया है, इसको देख के तुम्हें चक्कर आ जाएंगे। Why, why there is growth in the tertiary sector, ये बार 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 बहुत बार पूछा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगर अपन आगे बढ़ते हैं तो आगे क्या हो जाएगा कि दूसरा सवाल ये था कि चलो टर्शरी सेक्टर ग्रो करा सर ठीक है, लेकिन टर्शरी सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट तो आया ही नहीं, एम्प्लॉयमेंट तो आज भी प्राइमरी सेक्टर में है। तो सवाल वही बनता है, why, why still most of the people are employed in primary sector, why the similar shift in employment is not being observed, है ना। तो उसका भी कारण समझना कि आज मोस्ट ऑफ दी या फिर majority of the people are still employed in the primary sector. क्यों? क्योंकि enough jobs were not generated in secondary and tertiary sector. लोग प्राइमरी सेक्टर में इसीलिए काम कर रहे हैं क्योंकि सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर में कंट्रीब्यूशन तो दिया है जीडीपी में, लेकिन उतनी जॉब्स जनरेट नहीं करी है। साथ ही साथ आपको क्या देखने को मिलता है कि प्राइमरी सेक्टर में लोग एम्प्लॉयड हैं, तो प्राइमरी सेक्टर में लोग अंडर एम्प्लॉयड हैं। अंडर एम्प्लॉयमेंट या फिर disguised unemployment is common in agriculture. Disguised unemployment क्या है? ये शॉर्ट टर्म में क्वेश्चन आते हैं। शॉर्ट टर्म में मतलब कैसे कि what do you understand by under employment, disguised unemployment क्या होता है समझाओ। तो उसमें आपको सिंपल लिखना रहेगा कि जब एक व्यक्ति अपनी फुल पोटेंशियल पे काम नहीं कर पाता है तो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट कहलाता है, डिस्गाइजली अनएम्प्लॉयड कहलाता है, ठीक है। यानी कि एक खेत पे अगर मान लो दो लोगों का ही काम है, लेकिन उस खेत में क्या है कि परिवार के चारों लोग पहुंच गए और एक आदमी बस पत्थर उठा के ऐसे मार रहा है, ठीक है, बोल रहा है कि मैं भी खेत पे गया था, काम तो मैंने भी करा है, ठीक है। तो हो क्या रहा है ना कि अगर आप दो लोगों को हटा भी दोगे तो भी क्या होगा, दो लोगों को हटा भी दोगे अगर तो भी प्रोडक्शन पे किसी तरह का इंपैक्ट नहीं आएगा, ठीक है। और हटा के अगर ये दो लोगों को आपने कहीं दूसरी जगह पहुंचा दिया, किसी एक को किसी फैक्ट्री में काम पे लगा दिया, किसी दूसरे को कोई दुकान डलवा दी, तो उससे क्या होगा, उससे दो पैसा और ज्यादा कमा के लाएंगे, ठीक है। तो अनएम्प्लॉयमेंट, अंडर एम्प्लॉयमेंट मतलब क्या है कि when a person is not working up to his और हर फुल पोटेंशियल, अपनी पोटेंशियल पे पूरी तरह से काम नहीं कर रहे हैं तो वो अंडर एम्प्लॉयड कहलाते हैं। समझ में आया? जब वो अपनी पोटेंशियल पे पूरी तरह से काम नहीं कर रहे हैं तो वो अंडर एम्प्लॉयड कहलाते हैं। अंडर एम्प्लॉयमेंट या डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट ध्यान रखना है आपको, ठीक है। चलो अब अगर आप देखेंगे तो सर्विस सेक्टर का ग्रोथ हो रहा है, एक पॉइंट और है यहाँ पे कि सर्विस सेक्टर का ग्रोथ बहुत तेजी से हो रहा है, लेकिन सर्विस सेक्टर में भी क्या हो रहा है ना, सारी सर्विसेज एक जैसी ग्रो नहीं कर रही है। फाइन, जैसे एक IT sector में बहुत ग्रोथ हुआ सर्विसेज में, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में, लेकिन आपको वहीं पे क्या देखने को मिलता है, वहीं पे यह देखने को मिलेगा कि जो एक हाथ ठेला धकाने वाला व्यक्ति है, वो हाथ ठेला धकाने वाला व्यक्ति क्या करता है, ठीक है, वो उतना ग्रो नहीं करा है, उसने उतना पैसा नहीं कमाया, सर्विसेज वो भी दे रहा है, लेकिन not all services are growing very well, ठीक है। जैसे प्लम्बर्स हो गए, इलेक्ट्रिशियंस हो गए, तो वो मैनेज ही कर पा रहे हैं चीजें, बस बहुत ज्यादा अच्छा नहीं कर पा रहे ना, तो ये कुछ क्या है, लिमिटेशन है। समझ में आए? जीडीपी वाला एक बार और समझा दें यशिका, सुनो मेरी बात, जीडीपी में क्या बता गया है, ये ये समझ में आ गया ना इतना, primary secondary tertiary sector in India, तो किधर प्रोडक्शन ज्यादा है, किधर एम्प्लॉयमेंट ज्यादा है। प्रोडक्शन अगर टर्शरी में ज्यादा है तो क्यों है उसका कारण, और अगर एम्प्लॉयमेंट में एक आपको सिमिलर पैटर्न नहीं देखने को मिल रहा है तो उसके पीछे का कारण क्या है कि अंडर एम्प्लॉयड है लोग और जॉब जनरेट नहीं हुई है, ठीक है। इतना समझ में आया तो गिव मी थम्स अप, फिर मैं जीडीपी वाला बता रहा हूं। ओवर एम्प्लॉयड कुछ नहीं होता है बाबू, ओवर एम्प्लॉयड कुछ नहीं होता है, ठीक है, समझ में आया? हाँ, जीडीपी एक बार समझा दे रहा हूं। जीडीपी देखो क्या है, तो primary sector, secondary sector, tertiary sector. हमने देखा क्या कि हम इंटरमीडिएट गुड्स को इंक्लूड नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते इंटरमीडिएट गुड्स को इंक्लूड? क्योंकि फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज, जैसे भी बताया ना अक्षय कुमार, बाबा रामदेव और चंदू सेठ, तो जो एलोवेरा जेल बना उस एलोवेरा जेल के अंदर एलोवेरा और बाबा रामदेव की पैकेजिंग सबका कॉस्ट ऑलरेडी इंक्लूडेड है, ठीक है। तो हम इंटरमीडिएट गुड्स को इंक्लूड नहीं करते क्योंकि फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज में इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू ऑलरेडी इंक्लूडेड होती है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सिर्फ फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की बात करेंगे। तो आपकी इकोनॉमी में प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी तीन सेक्टर है। अब प्राइमरी सेक्टर में जो फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज है उसकी वैल्यू, ठीक है, सेकेंडरी सेक्टर में जो फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज है उसकी वैल्यू, और टर्शरी सेक्टर में जो फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज है, ठीक है, उसकी वैल्यू।
तीनों सेक्टर को जब मिला दोगे तो आपकी इकोनॉमी बन जाती है, ठीक है। ये आपकी इकोनॉमी हो गई, तीनों सेक्टर मिला के ही तो इकोनॉमी बनती है, सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी तो है ये, मतलब सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी होते हैं प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी सेक्टर। तो अब आपको क्या पता चल रहा है कि आपकी इकोनॉमी के अंदर कितना वैल्यू प्रोड्यूस हुआ है। तो when you are adding up the final goods and value of the final goods and services of primary sector, secondary sector and tertiary sector, you will get how much production is taking place inside your country, ठीक है। तो जब आप फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू तीनों सेक्टर की ऐड कर देते हैं तो उससे आपको जीडीपी, ठीक है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट मिलता है फॉर अ पर्टिकुलर पीरियड, ठीक है। फॉर अ पर्टिकुलर पीरियड मतलब क्या है कि जैसे एक साल के अंदर कितना प्रोडक्शन हुआ प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी में, उससे आपको जीडीपी पता चलती है। समझ में आया GDP? Give me a thumbs up, ठीक है। अरे जी ट्वेंटी भी आएगा ना, करेंगे, रुक जाओ, ठीक है। समझ में आया? कंज्यूमर राइट्स नहीं आ रहा है, तो कल एग्जाम देने जाना है इनको बताओ, ठीक है। आज पूछ रहे चैप्टर कौन से आएंगे, देखे आ जाओगे तुम अच्छे से, ठीक है। कल का टाइमिंग साढ़े चार रखते हैं अपन, है ना, साढ़े चार इज गुड आई गेस, क्योंकि उसमें अपन सारी चीजें कवर, कवर कर पाएंगे अच्छी तरह से। देखो मैं अभी कुछ बता नहीं सकता हूं, डरा नहीं रहा हूं, हो सकता है सुबह सेशन ना हो। अब जैसे कल रात में क्या हुआ मेरे साथ, कल रात में हुआ, कल रात में सेशन लेने के बाद में ठंड लग के जो बुखार आया, तो कल रात में मैं दो बजे ड्रिप लगवा रहा था, तीन साढ़े तीन बजे फ्री हुआ, ठीक है, और सुबह ताकत ही नहीं थी कि खड़ा हो पाऊं, तो थिंग्स आर डाइसी। लेकिन हम प्लान तो करके चले कि साढ़े चार बजे मिलते हैं, ठीक है, ठीक है। अंडर एम्प्लॉयमेंट मतलब क्या है कि जब एक व्यक्ति अपनी पूरी पोटेंशियल पे काम नहीं कर रहा है, ठीक है, जब वो अंडर एम्प्लॉयड होता है, जब वो अपनी पूरी पोटेंशियल पे काम नहीं करता है तो वो अंडर एम्प्लॉयड होता है। समझ में आया? जब वो अपनी पूरी पोटेंशियल पे काम नहीं करता है तो वो अंडर एम्प्लॉयड कहलाता है। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर एक खेत में तीन लोग काम कर रहे हैं लेकिन जरूरत सिर्फ एक आदमी की है, एक आदमी से भी उतना काम संभाल लिया जाएगा, तो हम क्या बोलेंगे कि दो लोग जो है इनका पोटेंशियल इस्तेमाल ही नहीं हो रहा है ना, इनको कहीं और काम पे लगाओ, दो पैसा ज्यादा कमाएंगे वो। समझ में आया? समझ में आया कि नहीं? How to create more employment. अब हमने ये देख लिया सारा सब कुछ कि एम्प्लॉयमेंट जो है तो प्राइमरी सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट है नहीं, तो सवाल ये, मतलब सेकेंडरी सेक्टर और टर्शियरी सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट है नहीं, प्राइमरी सेक्टर जो है तो अंडर एम्प्लॉयड है, तो इसी कारण से एम्प्लॉयमेंट में आपको एक सिमिलर शिफ्ट देखने को नहीं मिलता है। तो सवाल ये आता है कि एम्प्लॉयमेंट जनरेट कैसे करोगे, ठीक है, कैसे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करोगे? तो how to create more employment, आप एम्प्लॉयमेंट ज्यादा से ज्यादा एम्प्लॉयमेंट कैसे जनरेट करोगे, ये है।
ठीक है, चलो, तो दो तीन चार पांच तरीके बताए गए हैं और ये क्वेश्चन आता है। अभी आपको मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिखाऊंगा इस चैप्टर के, तो आपको समझ में आएगा कि इस टॉपिक से कितना क्वेश्चन आए हैं, बार बार क्वेश्चन आए हैं। क्या है कि आप एम्प्लॉयमेंट कैसे जनरेट करोगे, एग्रीकल्चर सेक्टर में अंडर एम्प्लॉयमेंट है तो एम्प्लॉयमेंट कैसे जनरेट कर सकते हो, ठीक है, how to create more employment. तो एग्जांपल के तौर पर जैसे आप देखोगे तो लक्ष्मी के एक एग्जांपल के साथ बताया गया है कि लक्ष्मी के खेत पे अगर आप देखोगे तो लोग अंडर एम्प्लॉयड है, लेकिन वहीं पर अगर, अगर इरिगेशन फैसिलिटीज आ जाती है तो उससे क्या होगा कि पानी आएगा तो काम बढ़ेगा, काम बढ़ेगा तो लोग अंडर एम्प्लॉयड जो थे तो अब उनके पास भी काम होगा, लेकिन ठीक है, तो इरिगेशन फैसिलिटीज एक तरीका है जिससे आप एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकते हो। ठीक, इरिगेशन फैसिलिटीज के साथ साथ में आप क्या ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज प्रोड्यूस कर, प्रोवाइड करवाओ, जिसमें आप क्या कर सकते हो, जिसमें आप जैसे देख सकते हो कि जब ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाएगी तो गुड्स को एक जगह से दूसरी जगह मूव करने के लिए लोग लगेंगे और उनको रोजगार मिलेगा। ठीक है, फिर चीप क्रेडिट प्रोवाइड करवाओ, चीप क्रेडिट प्रोवाइड करके भी आप एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकते हो। कैसे कि जब आपने किसी को सस्ते दरों पे, सस्ते ब्याज दर पे जब किसी को लोन दिलवा दिया तो उस पैसे का इस्तेमाल कर सकता है आदमी कोई नया काम शुरू करने के लिए। ठीक है, तो क्या देखने को मिलता है कि चीप क्रेडिट भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तीसरा आप जैसे देखोगे तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, छोटी छोटी इंडस्ट्रीज लगाई जा सकती है जिससे आप एम्प्लॉयमेंट दे सकते हो। जैसे दाल प्रोड्यूस हो रही है अगर कहीं पे तो दाल मिल सेटअप करो, फाइन, कोल्ड चेन स्टोरेजेस वगैरह लगाओ। तो ये मैंने एक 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 शब्द लिखा है, लेकिन ये एक एक पॉइंट है कि how to create more employment. तो सबसे पहले इरिगेशन फैसिलिटी प्रोवाइड कर सकते हैं, स्टोरेज फैसिलिटीज वगैरह प्रोवाइड कर सकते हैं, ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज से हम क्या कर सकते हैं, एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकते हैं। चीप क्रेडिट प्रोवाइड करो जिससे क्या होगा कि लोग लोन ले, लोन लेके इकोनॉमिक एक्टिविटीज स्टार्ट करें तो उससे एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। तीसरा आपको देखने को मिलता है कि small scale industries, small scale industries मतलब क्या है कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज जैसे अगर आप देखोगे तो कि छोटी छोटी इंडस्ट्रीज, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज हो गया, कोल्ड चेन स्टोरेज हो गया, ऐसी इंडस्ट्रीज वगैरह लगाई जाए जिससे क्या हो, जिससे प्रोडक्शन प्रोसेस फास्ट हो। और प्रोडक्शन प्रोसेस फास्ट होने के साथ साथ में क्या है कि आप मान लो टमाटर बेच रहे थे तो टमाटर का केचप बना के बेचो, तो केचप बनाने में चार लोगों को और नौकरी मिलेगी। समझ रहे हो मेरी बात को? तो ये कुछ तरीके हैं जिससे आप क्या कर सकते हो, एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकते हो। इसके अलावा इसके अलावा नए सेक्टर्स को एक्सप्लोर किया जाए, जैसे हेल्थ, एजुकेशन, टूरिज्म। नीति आयोग की रिपोर्ट कहती है हेल्थ और एजुकेशन में बीस लाख से ज्यादा जॉब जनरेट हो सकती है। टूरिज्म एक नया सेक्टर है जो कि अनटैप्ड है, जिसमें और जॉब पोटेंशियल है। तो ये कुछ तरीके हैं जिससे जॉब्स जनरेट की जा सकती है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट की जा सकती है, लेकिन ये सब कुछ करने में समय लगेगा। इमीडिएटली जैसे अगर आप देखोगे, ठीक है, इमीडिएटली जैसे अगर आप देखोगे तो इमीडिएटली
क्या स्टेप लिया जा सकता है फॉर दी इमीडिएटली, क्या स्टेप लिया जा सकता है फॉर दी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन या फिर to resolve the problem of unemployment. Unemployment की प्रॉब्लम को, समस्या को एड्रेस करने के लिए इमीडिएटली क्या स्टेप लिया जा सकता है? तो सरकार ने Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act MNREGA, ये एक स्कीम स्टार्ट करी थी, ठीक है, ये एक स्कीम स्टार्ट करी थी। अब जैसे अगर आप देखोगे तो ये स्कीम क्या है, इस पे क्वेश्चन बनता है। और अगेन तो पॉइंट ध्यान रखते चलना, जैसे बताते चल रहा हूं कि MNREGA Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act क्या है। Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act क्या है, एक स्कीम थी 2005 में सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, जिसमें राइट टू वर्क इंप्लीमेंट किया था कि लोगों को रोजगार दिया जाए, ठीक है। तो all those who are able to and are in need of work are guaranteed 100 days of employment in a year by the government, ठीक है। तो इसमें आपको यह देखने को मिलता है कि हर वो व्यक्ति जो काम चाह रहा है, ठीक है, ग्रामीण क्षेत्र में, और जो काम कर सकता है तो उसको काम दिया जाए। 100 डेज का गारंटीड एम्प्लॉयमेंट देने की बात करी थी। और क्या होता है कि मनरेगा में एक पॉइंटर ये भी ध्यान रखना है कि अगर सरकार ये गारंटी दे रही है कि 100 डेज का हम काम देंगे, और अगर सरकार फेल हो जाती है काम देने में, तो सरकार आपको क्या देगी, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस देगी। अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस मतलब बेरोजगारी भत्ता, कि हमने बोला 100 दिन काम देंगे, अगर लेकिन 100 दिन काम नहीं दे पाए तो काम नहीं दिया हमारी गलती, लेकिन उस काम का पैसा तो तुम्हें मिलेगा ही मिलेगा, समझ में आया? तो वो अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस कहलाता है, ठीक है।
नीति आयोग क्या है? नीति आयोग जो जैसे आप देखोगे तो एक नीति आयोग एक बॉडी है, ठीक है, कंसल्टेंट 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 बॉडी है जो सरकार को क्या करती है, जो सरकार को रिकमेंडेशन देती है। सर थिंक टैंक है एक तरह से, नीति आयोग एक थिंक टैंक है जो सोचता है पॉलिसीज के बारे में, लॉज के बारे में और गवर्नमेंट को रिकमेंडेशन देता है, ठीक है। जिसके जिसके चेयरपर्सन कौन होते हैं पता है? जिसके चेयरपर्सन प्राइम मिनिस्टर खुद होते हैं, जिसके हेड प्राइम मिनिस्टर खुद होते हैं, नीति आयोग, ठीक है। हाँ, 80-20 कह लो तुम कल सुबह वाले सेशन को, या फिर सुबह वाले सेशन को तुम पेपर लीक कह लो, या फिर सुबह वाले सेशन को तुम गेस वर्क कह लो, जो कहना है कह लो। सुबह सेशन में हम क्या करेंगे, आर पार की लड़ाई खेल देंगे। तो सुबह वाले सेशन में हम लोग क्या करेंगे, पूरा सारा सब कुछ डिस्कस कर लेंगे बहुत अच्छी तरह से कि जो एग्जाम में बन के आ सकता है। नहीं, गेस पेपर का देखो पीडीएफ, पीडीएफ भी, पीडीएफ तो दूंगा ही दूंगा मैं तुम्हें, पर पॉइंट ये है कि जब तक मैं उसे समझाऊंगा नहीं, उसमें ये बताना भी तो पड़ेगा मुझे कि देखो इस टॉपिक से ये सवाल आएंगे, ठीक है। तो वो, वो केस रहता है ना, इसके लिए तो सेशन ले रहे हैं, नहीं तो पीडीएफ ही दे देता मैं तुम्हें, ठीक है। अब जैसे ये पीडीएफ दे दूं मैं देने को तो, और ये पीडीएफ से तुम पढ़ भी लो, लेकिन पॉइंट ये कि बहुत सारे बच्चों को समझ नहीं आएगा ना, तो ये समस्या रहती है। चलो ये हो गया, यहां तक समझ आ गया। अब जैसे हम देखें तो sectors of Indian economy on the basis of raw material या फिर आउटपुट के हिसाब से प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी हमने देख लिया।
अब बात आती है किस चीज की? अब बात आती है sectors on the basis of working conditions. Working conditions के हिसाब से अगर आप सेक्टर्स को देखोगे तो एक होता है ऑर्गेनाइज्ड, एक होता है अनऑर्गेनाइज्ड। ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर कौन से होते हैं? वो सेक्टर जो कि, जो कि आपको क्या देखने को मिलते हैं, जहाँ टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट रेगुलर है, जहाँ पे लोगों के पास अश्योर्ड वर्क है, जो गवर्नमेंट के अंडर में रजिस्टर्ड होता है वो ऑर्गेनाइज सेक्टर होता है, ठीक है। जहाँ आपको क्या देखने को मिलता है, रूल्स रेगुलेशंस वगैरह सब फॉलो, फॉलो किए जाते हैं, जैसे फैक्ट्रीज एक्ट हो गया, मिनिमम वेजेस एक्ट हो गया, ठीक है। जो ट्रांसपेरेंट है वो ऑर्गेनाइज सेक्टर कहलाता है। यहाँ वर्किंग आवर्स फिक्स्ड होते हैं, यहाँ इनकम के अलावा भी दूसरे बेनिफिट्स होते हैं, जैसे पेड लीव है, ओवर टाइम अगर करवा रहे हैं तो ओवर टाइम का पैसा देंगे, पेंशन मिलेगा रिटायरमेंट पे, तो ये सारा सब कुछ ऑर्गेनाइज सेक्टर के फीचर है। वहीं आप अनऑर्गेनाइज्ड में इसका अपोजिट कर देना। अनऑर्गेनाइज सेक्टर कौन सा है? वो स्मॉल स्कैटर्ड यूनिट जहाँ अनएम्प्लॉयमेंट सिक्योर नहीं है, ठीक है, जब जहाँ कभी भी काम पे से निकाला जा सकता है, जहाँ कोई रूल्स रेगुलेशन फॉलो नहीं किए जाते, which is outside the control of government, जहाँ आपको क्या देखने को मिलता है, कोई रूल्स रेगुलेशन फॉलो नहीं हो रहे, गवर्नमेंट के कंट्रोल के बाहर है, वर्किंग आवर्स यहाँ फिक्स नहीं है, ठीक है। कांता और कमल का एग्जाम्पल ध्यान है तुम्हें, कांता कमल, कमल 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 क्या है? तो कांता के केस में हमने देखा था कि सुबह टाइम से जाती है, टाइम से घर आती है, छुट्टियाँ मिलती है, सारा सब कुछ। कमल जो है लेकिन दुकान पे काम करने जाता है, उसको, अ, फेस्टिव सीजन के टाइम पीरियड में बहुत लंबे समय तक भी काम करना पड़ता है, सारी समस्याएँ होती है। तो ये कांता और कमल वाले एग्जाम्पल से ध्यान रख लेना, ठीक है, कि वर्किंग आवर्स फिक्स्ड नहीं होते हैं, ये सारी समस्याएँ रहती है, ठीक है। No paid leaves, no paid leaves, no provision of over time, ठीक है, पेड लीव्स वगैरह का कोई प्रोविजन नहीं है, ओवर टाइम का कोई प्रोविजन नहीं है, दूसरे कोई बेनिफिट्स नहीं है, रिटायरमेंट स्कीम वगैरह कुछ नहीं होती है। तो ये सारी चीजें आपको देखने को मिलती है। क्या ये सारी चीजें आपको देखने को मिलती है अनऑर्गेनाइज सेक्टर में। ऑर्गेनाइज सेक्टर अनऑर्गेनाइज सेक्टर पे डिफरेंशिएट करने को आ सकता है। देखो मैंने क्या बताया था, कल भी बताया था कि वो टॉपिक्स जिनके प्रैक्टिकल इंप्लीकेशंस हैं, वो टॉपिक्स जिनके प्रैक्टिकल इंप्लीकेशंस हैं, उनके सवाल बन के आने की पॉसिबिलिटी सबसे ज्यादा होती है। तो ये भी एक ऐसा टॉपिक है जिसका प्रैक्टिकल इंप्लीकेशन है, तो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन में इनकी पॉसिबिलिटी ज्यादा है, ज्यादा आने की, ठीक है। तो ऑर्गेनाइज सेक्टर पे कोई एक सिचुएशन बना देंगे हाइपोथेटिकल कि एक व्यक्ति है वो काम पे जा रहा है, उसको काम पे से कभी भी निकाल दिया जा सकता है, तो वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर का हो गया, है ना। तो ऐसे इस तरह के सवाल बन, बनने की पॉसिबिलिटी रहती है, तो इनको ध्यान रखना। डिफरेंशिएट पे क्वेश्चन आया भी है प्रीवियस ईयर्स में, तो ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज सेक्टर ध्यान रखना। अब पॉइंट ये है कि ऑर्गेनाइज सेक्टर में आपको दिख रहा है कि सब कुछ सही है, अनऑर्गेनाइज सेक्टर में आपको देखने को मिल रहा है कि जो वर्कर्स काम कर रहे होंगे उनका एक्सप्लॉयटेशन हो सकता है, ठीक है, जो वर्कर्स काम कर रहे होंगे उन्हें कभी भी काम पे से निकाला जा सकता है, ये सारी समस्या होगी। तो ये वर्कर्स को अनऑर्गेनाइज सेक्टर में कैसे प्रोटेक्ट किया जाए, उन्हें बचाया कैसे जाए, ठीक है। तो how to protect workers in unorganised sector, तो वही बताया गया कि जैसे रूरल एरिया में लैंडलेस लेबर, ठीक है, स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स, ये, ये लोग अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर आते हैं रूरल एरिया में।
अर्बन एरिया में workers in small scale industry, casual workers, ये लोग आते हैं अनऑर्गेनाइज सेक्टर में। तो रूरल एरिया में कौन है, अर्बन एरिया में कौन है, समझ आ गया। अब उस हिसाब से अगर हम देखें तो उस हिसाब से हमें क्या देखने को मिलता है, उस हिसाब से हमें देखने को मिलता है कि इनका प्रोटेक्शन कैसे किया जा सकता है। तो रूरल एरिया में जैसे जो लैंडलेस लेबर्स वगैरह है तो उनको टाइमली डिलीवरी ऑफ सीड्स दे, एग्रीकल्चरल इनपुट्स दे, क्रेडिट्स दे, स्टोरेज फैसिलिटी दे सरकार। तो इस, इससे क्या हो सकता है कि रूरल एरियाज के, ठीक है, रूरल, रूरल एरियाज के वर्कर्स को बचाया जा सकता है, और वहीं पे आप, अ, रूरल एरियाज में अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लोगों को बचाया जा सकता है। वहीं पे अगर आप देखेंगे तो वहीं पे आपको क्या देखने को मिलता है कि अर्बन एरियाज में कैसे, अ, बचाया जा सकता है लोगों को जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में है, जैसे कि small scale industries, casual workers जो वगैरह जो है, तो उनके लिए रॉ मटेरियल सरकार खरीद के दे दे उनको, ठीक है, उम, उनके लिए मार्केटिंग आउटपुट्स, इकोनॉमिक और सोशल प्रोटेक्शन देने की बात करती है सरकार। और कभी-कभी क्या आप देखते हो कि डबल डिसएडवांटेज भी होते हैं कि कोई व्यक्ति अनऑर्गेनाइज सेक्टर में तो आ रहा है, ठीक है, तो इकोनॉमिकली तो वल्नरेबल है ही वो, लेकिन साथ ही साथ अगर वो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब को बिलोंग करता है तो वो सोशली भी क्या हो रहा है, सोशली भी मार्जिनलाइज हो जाता है, ठीक है। तो इस सेंस में अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जो लोग हैं, ध्यान रखना क्वेश्चन आता है ऐसा कि how to protect workers in unorganised sector, तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में वर्कर्स को कैसे प्रोटेक्ट करना होगा, अनऑर्गेनाइज सेक्टर में वर्कर्स को प्रोटेक्ट करना होगा तो उसके लिए पहले देखो कि रूरल एरियाज में कौन अनऑर्गेनाइज सेक्टर में आता है, अर्बन एरियाज में कौन अनऑर्गेनाइज सेक्टर में आता है और उनके प्रोटेक्शन के लिए क्या किया जा सकता है, ये सारी चीजें, ठीक है, ध्यान रखना है भैया। जितना फास्ट हो सकता है उतना फास्ट करने की कोशिश कर रहा हूं मैं, ठीक है। पॉइंट ये है कि तुम फटाफट समझते चलना बस। Sectors of the Indian economy, तो अब हमने क्या कर लिया कि sectors of the Indian economy को आउटपुट के हिसाब से प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी देख लिया, हमने वर्किंग कंडीशन के हिसाब से ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज देख लिया। अब अगर हम बात करें सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी की, तो ऑन द बेसिस ऑफ क्या देखने को मिल रहा है आपको, ऑन द बेसिस ऑफ, ठीक है, ऑन द बेसिस ऑफ, जैसे अगर आप देखेंगे सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी में ऑन द बेसिस ऑफ क्या बोल सकते हैं अपना ये ओनरशिप, ओनरशिप के हिसाब से एक पब्लिक सेक्टर होता है, एक प्राइवेट सेक्टर होता है। पब्लिक सेक्टर कौन से सेक्टर होते हैं, वो सेक्टर्स जहां पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, वो सेक्टर्स जहां पे गवर्नमेंट ओन करती है चीजों को, वो पब्लिक सेक्टर हो गया, ठीक है। तो government owns most of the assets and provide services, ये पब्लिक सेक्टर हो गया। प्राइवेट सेक्टर की अगर हम बात करें, जैसे रेलवे एक एग्जांपल हो गया, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें क्या कि पब्लिक सेक्टर का ऑब्जेक्टिव क्या है पता है कि सरकार क्यों चला रही है, कुछ भी चला रही है, तो सरकार जैसे रेलवेज में जितना टिकट का पैसा आपसे लेती है ना, तो उतने टिकट के पैसे में सरकार को प्रॉफिट नहीं हो रहा है, लेकिन सरकार फिर भी क्या कर रही है, लेकिन सरकार फिर भी आप जैसे देखोगे तो सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, ठीक है, सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है। क्यों? क्योंकि सरकार का मोटिव सर्विस मोटिव है, प्रॉफिट कमाना मोटिव नहीं है।
वहीं आप देखोगे अगर क्या, वहीं अगर आप देखोगे तो एक होता है प्राइवेट सेक्टर, जहां पे क्या होता है, जहां पे ownership of asset and delivery of services is in the hands of private individuals और कंपनीज। तो जब प्राइवेट इंडिविजुअल्स और कंपनीज चीजों को संभालते हैं ना, तो वो क्या है, वो प्राइवेट सेक्टर कहलाता है, ठीक है, वो प्राइवेट सेक्टर कहलाता है। प्राइवेट सेक्टर का एग्जांपल जैसे क्या है, टिस्को हो गया, रिलायंस हो गया, अडानी ग्रुप हो गया, ये सब प्राइवेट सेक्टर के एग्जांपल हो जाएंगे। अब इन प्राइवेट सेक्टर में आपको क्या देखने को मिलता है, इनका ऑब्जेक्टिव होता है प्रॉफिट मोटिव। प्रॉफिट मोटिव मतलब क्या है कि प्राइवेट सेक्टर्स अगर प्रॉफिट नहीं कमाएंगे तो चल नहीं पाएंगे, क्यों? क्योंकि सरकार के पास पैसा तो टैक्स के फॉर्म में आ जाता है। तो सरकार जैसे आप देखोगे एम्स हॉस्पिटल में दस रुपए में भी इलाज कर रही है, दस रुपए में इलाज कहीं नहीं होता है, लेकिन सरकार कर रही है। क्यों कर रही है? क्योंकि सरकार को वहां पे पैसा नहीं कमाना है, वहां लोगों के लिए सर्विस देना है। समझ रहे हो मेरी बात को? तो वहां पे सरकार सर्विस मोटिव के साथ काम करती है, लेकिन प्राइवेट सेक्टर जो है तो कभी भी लॉस खा के काम नहीं करेगा, क्योंकि उसका मोटिव होता है प्रॉफिट। प्रॉफिट कमाएगा तभी तो चला पाएगा बिजनेस, ठीक है, ये चीज रहती है। अब पॉइंट ये आता है कि पब्लिक सेक्टर प्राइवेट सेक्टर दोनों ही है, दोनों ही अपनी अपनी जगह सही है, पब्लिक सेक्टर भी सही है, प्राइवेट सेक्टर भी सही है। तो अब पॉइंट ये आता है, क्वेश्चन ये आता है कि पब्लिक सेक्टर जो है कंट्री के लिए लेकिन एसेंशियल है बहुत। क्वेश्चन ऐसे ही बनते हैं कि why public sector is very essential for country's development. Public sector के से जुड़ा हुआ सवाल आ जाता है बार बार। तो आप जैसे अगर आप देखोगे यहाँ पे तो पब्लिक सेक्टर की इंपॉर्टेंस क्या है, इस चीज को अगर सवाल के फॉर्म में पूछा जाए तो ध्यान रखना कि there are certain important services which cannot be provided by private sector at a reasonable cost, और here intervenes the public sector. ठीक है, कुछ सर्विसेज होती है जिन्हें प्राइवेट सेक्टर नहीं दे सकता रीजनेबल कॉस्ट पे, ठीक है, जिन्हें प्राइवेट सेक्टर रीजनेबल कॉस्ट पे नहीं दे सकता है, तो वहां पे पब्लिक सेक्टर का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। वहां अगर पब्लिक सेक्टर नहीं होगा तो पब्लिक सेक्टर क्या है, आ, मतलब जैसे एक एग्जांपल के तौर पर अगर बताएं, आ, आ, पानी सप्लाई करना है, तो पानी सप्लाई करने में सरकार जो है पानी को कमोडिटी की तरह नहीं देख रही है, उसको एक एसेंशियल चीज की तरह देख रही है वो, ठीक है। तो वो एसेंशियल चीज जो है सरकार के द्वारा प्रोवाइड जो की जा रही है, तो वो सरकार चाहे लॉस खा के प्रोवाइड करे लेकिन प्रोवाइड करेगी। क्यों? क्योंकि सरकार की जिम्मेदारी है। वहीं पे अगर आप एक्सपेक्ट करो कि प्राइवेट सेक्टर भी आपको लॉस खा के वो सर्विसेज दे दे, तो प्राइवेट सेक्टर आपको वो सर्विसेज लॉस खा के नहीं देगा कभी भी। समझ में आई मेरी बात? तो certain important services can not be provided by private sector at a reasonable cost, ठीक है, और इसीलिए पब्लिक सेक्टर का होना बहुत जरूरी है ताकि वो चीजों को रीजनेबल कॉस्ट पे दे पाए। फिर ये चीज समझना, कुछ सर्विसेज ऐसी होती ना जो प्राइवेट सेक्टर कभी कहीं कर ही नहीं सकता है, तो गवर्नमेंट यही बोलती बेटा तुमसे ना हो पाएगा, ठीक है, तो इसीलिए गवर्नमेंट का इंटरवेंशन जरूरी होता है। Certain activities require the support of government, ठीक है, पब्लिक सेक्टर का सपोर्ट चाहिए रहता है कुछ कुछ एक्टिविटीज में। जैसे एग्जांपल के तौर पे पीडीएस का एक एग्जांपल दिया गया है। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में क्या होता है कि सरकार बीस रुपए किलो गेहूं खरीदती है किसान से और गरीब व्यक्ति को दो रुपए किलो में देती है, तो ये अठारह रुपए का बीच का मार्जिन जो सरकार खुद बियर करती है, तो अगर सरकार यहां पे सपोर्ट नहीं करेगी इस पूरे सिस्टम को तो किसानों की फसल भी नहीं खरीदे जा, खरीद, खरीदी जाएगी और गरीब व्यक्ति को खाना भी नहीं मिलेगा। तो इस सेंस में कुछ सर्विसेज जो है ना वो सरकार के सपोर्ट के बिना ग्रो कर ही नहीं सकती। तो certain services require the support of the government, ठीक। और अगली, अगला पॉइंट कि क्यों पब्लिक सेक्टर इंपॉर्टेंट है, तो वो ये है कि कुछ चीजें रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, कुछ चीजें रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है किसकी, गवर्नमेंट की, कुछ चीजें रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है गवर्नमेंट की, और गवर्नमेंट को वो सर्विसेज प्रोवाइड करना ही पड़ेगी, जैसे हेल्थ हो गया, एजुकेशन हो गया, ठीक है। तो इस सेंस में पब्लिक सेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब भैया मेरे से बिल्कुल सद नहीं रही है, ठीक है, मैं तुम्हें ईमानदारी से बता दे रहा हूँ जो, जो है वो, तो मुझे बुखार भी चढ़ने लगा है वापस। तो अपन एक काम करते हैं, देखो मैंने सारे नोट्स सारा सब कुछ अच्छे से अरेंज करके रखा है। Compare the economic activities of private sector with that of public sector, तो प्राइवेट सेक्टर पब्लिक सेक्टर में कंपैरिजन करो, ठीक है। ये 5 नंबर का क्वेश्चन आया था 2019 में, ठीक है। How can, how to create more and more employment in agriculture alone, ठीक है। तो एग्रीकल्चर सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट कैसे जनरेट, मैंने बताया ना कि इस चैप्टर से कुछ कुछ टॉपिक्स जो है कॉमन है, कुछ टॉपिक्स बार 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 घूम के आते हैं, ठीक है, कुछ टॉपिक्स बार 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 घूम के आते हैं। तो जैसे एम्प्लॉयमेंट कैसे जनरेट किया जा सकता है, ठीक है, प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट कैसे खत्म कर सकते हैं, मतलब वही है, एम्प्लॉयमेंट कैसे जनरेट करोगे और अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम को कैसे खरी-, खत्म करोगे। सवाल वहरूपिया है, एक ही चीज को अलग-अलग तरीके से पूछा जा रहा है। 2019 के है। पब्लिक सेक्टर इकोनॉमिक डेवलपमेंट में कैसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो ये रहा कि पब्लिक सेक्टर जो है तो वो क्या करता है, रीजनेबल कॉस्ट पर सर्विसेज प्रोवाइड करता है, कॉस्ट बियर करता है, ठीक है, सर्टन सर्विसेज एसेंशियल होती है जो पब्लिक सेक्टर को देना ही देना पड़ती है, ठीक है। तो सारे क्वेश्चन जो है वो डले हुए हैं इसमें, पूरे ईयर वाइज मैंने डाल के रखे हैं, 20 के, 19 के, ठीक है। अब जैसे 2019 में आए, 20 में आए, ठीक है, 21 में पेपर ही नहीं हुआ, 22 में इस चैप्टर से क्वेश्चन क्यों नहीं आया पता है? क्योंकि 22 में इस चैप्टर का सिर्फ टर्म 1 में ही ये सिलेबस में था, तो इसके डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन 2022 में आए ही नहीं, ठीक है। 2023 की अगर हम बात करें तो 2023 में आपको क्या देखने को मिल रहा है, क्या सवाल आए, जैसे imagine you are a village head, suggest any two activities that you think can be taken, uh, to increase the income of the villagers. मतलब ओपन एंडेड क्वेश्चन है, 2 नंबर का क्वेश्चन है, ओपन एंडेड क्वेश्चन है कि क्या एक्टिविटी को कैरी आउट किया जा सकता है ताकि क्या हो, ताकि एम्प्लॉयमेंट बढ़ाया जा सके, ताकि एम्प्लॉयमेंट बढ़ाया जा सके। समझ में आया? तो उस केस में क्या है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन वाली चीज लिखोगे आप कि स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर दो, ये वो, तो ऐसे ओपन एंडेड क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में, उस चीज के लिए प्रिपेयर्ड रहना। Rise in the importance of tertiary sector, rise in the importance of tertiary sector, why tertiary sector becoming important in India, तो वही 4 पॉइंट ध्यान रखना है, ठीक है।
वही चार पॉइंट ध्यान रखना है। अब मेरी बात बहुत अच्छे से सुनो, सुनो, हाँ सुनो तो सही मेरी बात। कल अपन मॉर्निंग का सेशन रखेंगे, अभी मैं तुम्हें कॉन्फिडेंस दे सकता हूं कि सेशन रखेंगे, लेकिन मतलब I will try my best, मैं वो बोल रहा हूं। अगर नहीं भी हुआ तो मैं पीडीएफ तो शेयर कर ही दूंगा तुम लोगों के साथ में भी, रात में पीडीएफ बनाऊंगा तो पीडीएफ शेयर कर ही दूंगा। समझ में आया? मेरी प्लानिंग पूरी बिगड़ गई है, कारण, कारण ये टाइफाइड मिल जाएगा तो इसको पकड़ के अच्छे से धुन लूंगा मैं। अब तो अब मेरी बात सुनो, कहानी क्या है? कहानी ये है, जैसे यही एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करना, तो कॉमन देखो तुम पीडीएफ के थ्रू जब जाओगे ना, when you will go through the PDF, तो आपको दो तीन चीजें ध्यान रखना होगी कि कॉमन क्वेश्चन देखो क्या आ रहे हैं, जैसे टर्शियरी सेक्टर का इंपॉर्टेंस बताओ, क्यों टर्शियरी सेक्टर राइज हुआ, क्यों टर्शियरी सेक्टर राइज हुआ, एम्प्लॉयमेंट कैसे जनरेट कर सकते हैं, एम्प्लॉयमेंट कैसे जनरेट कर सकते हैं, तो ये कॉमन क्वेश्चन है। देखो how to create more employment, ठीक है, तो ये कॉमन क्वेश्चन है, तो ये कॉमन क्वेश्चंस तो हमें याद कर ही लेना है। सारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो तुम्हें रट के जाना है, एकदम ध्यान करके जाना है कि ये तो हमें पता होना ही चाहिए बेयर मिनिमम, वो सारे क्वेश्चन मैंने लगाए हैं। जैसे मनरेगा पता होना चाहिए तुम्हें, primary sector most important sector है इकोनॉमिक एक्टिविटी का, इनिशियल स्टेज ऑफ डेवलपमेंट, तो, uh, इवेल्युएट दी स्टेटमेंट, तो आपको बताना है कि कैसे प्राइमरी सेक्टर बेस प्रोवाइड करता है। तो जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे डालें कि पब्लिक सेक्टर प्राइवेट सेक्टर से कैसे डिफरेंट है, क्योंकि एक पीवाईक्यू में क्वेश्चन आया था, है ना। तो ये सारे क्वेश्चंस मैंने लगा दिए हैं, ये सारे क्वेश्चंस मैंने लगा के रखे हैं इसमें, ठीक है। ये हुआ चैप्टर कंप्लीट। गेम वेम तो अब खेलते रहना तुम आराम से अपने हिसाब से। मनी एंड क्रेडिट की अगर बात करें तो देखो मनी एंड क्रेडिट चैप्टर में क्या है, money as a medium of exchange. तो इसमें मनी एंड क्रेडिट में, अ, मनी एंड क्रेडिट में जहां से क्वेश्चन बनता है मोस्ट प्रोमिनेंटली, तो वो, अ, वो जैसे अगर आप देखोगे तो ये लोन एक्टिविटी ऑफ बैंक वाला टॉपिक एक इंपॉर्टेंट हो जाता है कि बैंक क्या करती है, डिपॉजिटर्स से पैसा लेती है और, अ, डिपॉजिटर्स से पैसा लेती है और उनको क्या देती है, इंटरेस्ट देती है, और फिर वहीं पे क्या करती है, बोरोवर्स को पैसा देती है और उनसे इंटरेस्ट चार्ज करती है, ठीक है। डिफरेंस जो रहता है वो बैंक की इनकम रहता है, ठीक है। Double coincidence of want, medium of exchange, money कैसे मीडियम ऑफ एक्सचेंज का रोल प्ले करता है, बार्टर सिस्टम क्या है जब गुड्स के बदले गुड्स बदले जाते हैं, तो छोटे छोटे कीवर्ड्स में आ सकते हैं ये सवाल, यहां से ध्यान रखना। टू डिफरेंट क्रेडिट सिचुएशन में, टू डिफरेंट क्रेडिट सिचुएशन में क्या बताया गया है कि क्रेडिट जो है वो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी। सो, अ, तो क्रेडिट, अ, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों हो सकता है। डेप्ट ट्रैप की बात की गई है, डेप्ट ट्रैप पे क्वेश्चन आए हैं बार बार, वो ध्यान रखना। टर्म्स ऑफ क्रेडिट पे कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन आ सकते हैं, टर्म्स ऑफ क्रेडिट पे कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन आ सकते हैं, तो वो, वो ध्यान रखना। टर्म्स ऑफ क्रेडिट पे कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं। टर्म्स ऑफ क्रेडिट में होता क्या है, documentation, collateral, mode of repayment और
इंटरेस्ट रेट चार्ज, ठीक है। तो ये क्या हो जाता है, ठीक है, ये जैसे अगर आप देखो, हाँ हाँ आई विल टेक रेस्ट यार, मैं एक बार इसको I will just take you to three slides. तो आप क्या करना है, एक बार एनसीईआरटी या फिर एनसीईआरटी नहीं भी खोलोगे तो इससे आप क्रिस्प तरीके से रिवाइज कर लोगे, ठीक है। तो ये नोट्स पीडीएफ में आपको दे दूंगा, जैसे वैरायटी ऑफ क्रेडिट अरेंजमेंट से उतरे, हाँ, फॉर्मल सेक्टर क्रेडिट मतलब क्या है, इनफॉर्मल सेक्टर क्रेडिट मतलब क्या है, फॉर्मल सेक्टर क्रेडिट और इनफॉर्मल सेक्टर क्रेडिट के पॉइंटर्स बता दिए। उसके बाद में जैसे बताया मैंने आपको, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के फंक्शन क्या है, आरबीआई कैसे सुपरवाइज करता है बैंक्स को। तो ये सारा पॉइंट हो गए कि वो मॉनिटर करता है बैंक्स को, कि बैंक्स कैश बैलेंस मेंटेन करे, हर इंसान को लोन मिले ये इंश्योर करता है, रिपोर्ट सबमिट करे वो आरबीआई को सारे बैंक्स, ठीक है। आरबीआई ये तय करता है कि किस इंटरेस्ट रेट पे लोन चलना चाहिए, तो वो आरबीआई वाला पूरा पॉइंट हो जाएगा। समझ में आया? अब आगे जिस देखोगे तो नो ऑर्गेनाइजेशन, हाँ, तो ये तो फॉर्मल सेक्टर क्रेडिट हो गया। Informal source sector of credit जो है उसके डिसएडवांटेज क्या है, चीप एंड अफोर्डेबल क्रेडिट होना चाहिए, ठीक है। तो वो सारा का सारा सब कुछ मैंने पूरा लिख के रखा है इसमें। सेल्फ हेल्प ग्रुप वाला टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाता है, सेल्फ हेल्प ग्रुप से क्वेश्चन आते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। तो self help group, self help group का एडवांटेज क्या है, तो वो और सेल्फ हेल्प ग्रुप है क्या, ये सारी चीजें बाबू समझाई हुई है इसमें। तो शॉर्ट नोट्स है, क्रिस्प है, इससे आपको मदद मिल जाएगी, ठीक है। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जैसे अगर आप देखोगे तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी उस तरह से बताया गया है। किस तरह से बताया गया है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कि, अ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में देखो एक पैटर्न देखना कि बैंक्स, वही बैंक चीप और अफोर्डेबल क्रेडिट की इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है। क्रेडिट जो है पॉजिटिव रोल भी प्ले कर सकता है, नेगेटिव भी, तो वो स्वप्ना और सलीम वाली कहानी, ठीक है। तो सारे पीवाईक्यूज भी डाले हुए हैं और पीवाईक्यूज के साथ साथ में जो क्वेश्चंस तुम्हें बेयर मिनिमम है, जो तुम्हें याद करना ही करना है, ठीक है, वो कौन कौन से हैं, वो ये रहे क्वेश्चंस, ठीक है। जैसे एक ये पैसेज बेस्ड क्वेश्चंस भी आया था 2022 में, ठीक है। 22 के बाद 23 के क्वेश्चन नहीं लगाए क्या इसमें भाई साहब ने? ल-, अच्छा लगाए, एक 22 का पीछे चले गया, ठीक है। तो बाकी सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट जो है वो सारे लगा दिए इसमें, ठीक है। सिमिलरली आप देखोगे तो क्या है, आ, ये इंपॉर्टेंट टर्म्स जैसे इंटरेस्ट रेट क्या होता है, कोलेटरल क्या होता है, डॉक्यूमेंटेशन क्या होता है, मोड ऑफ रिपेमेंट क्या होता है, सारा सब कुछ इंक्लूडेड है। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो तुम्हें ध्यान रखना है वो इंक्लूडेड है। खुश रहना बस, इंपॉर्टेंट ये है, ठीक है। अच्छे से पढ़ के जाना पूरा। आ, गेम बाद में खेलेंगे। अब globalisation in the Indian economy में क्या है कि दो ही टॉपिक आ रहे हैं। तो एक चीज बताता हूं मैं आपको, क्या है कि पहले ये चैप्टर जो था, तो पहले ये चैप्टर जो था तो जैसे क्या है प्रोडक्शन अक्रॉस कंट्रीज, और ये यहां से बहुत क्वेश्चन आए पीवाईक्यू में। लेकिन अब पीवाईक्यू अगर देखा जाए तो टॉपिक ही छोटे बचे, जी ट्वेंटी भी इसमें ध्यान रखना। तो ग्लोबलाइजेशन है क्या, rapid integration and interconnection between the country globalisation है। तो ये ग्लोबलाइजेशन समझ लिया। ग्लोबलाइजेशन के बाद में क्या है, factors that have enabled globalisation. तो दो फैक्टर है, क्या है फैक्टर, एक टेक्नोलॉजी, एक लिबरलाइजेशन। टेक्नोलॉजी में जैसे अगर आप देखेंगे तो क्या है टेक्नोलॉजी में, आ,
इंटरनेट कम्युनिकेशन वगैरह हो गया, ट्रांसपोर्टेशन, वो कंटेनर्स का डेवलपमेंट। तो टेक्नोलॉजी ने ऐसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, टेक्नोलॉजी ने ऐसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। और वहीं पे अगर आप जैसे देखोगे तो लिबरलाइजेशन क्या है, तो इंप्रूवमेंट इन टेक्नोलॉजी वाला सारा पॉइंट लिख दिया मैंने, ये ये टेक्नोलॉजी की मदद से कैसे ग्लोबलाइजेशन एनेबल हुआ है। दूसरा है लिबरलाइजेशन। तो लिबरलाइजेशन समझ लो क्या है लिबरलाइजेशन का कॉन्सेप्ट, कि नाइनटीन नाइंटीज़ के पहले तक, नाइनटीन नाइंटीज़ के पहले तक क्या होता था कि, हाँ, नाइनटीन नाइंटीज़ के पहले तक, मतलब जैसे इंडिपेंडेंस के बाद और नाइनटीन नाइंटीज़ तक, इंडिपेंडेंस से नाइनटीन नाइंटीज़ तक हमने हमारी इकोनॉमी में ट्रेड बैरियर्स लगाए ताकि हमारे जो छोटे-छोटे डोमेस्टिक प्लेयर्स थे, प्रोड्यूसर्स थे, वो क्या है, वो बाहर के बड़े-बड़े जो कॉम्पिटिटर्स थे उनसे बच सके, क्योंकि वो इनको कच्चा निकल जाते। तो अब हो क्या रहा है कि हमने ट्रेड बैरियर्स का इस्तेमाल करके रखा था पहले, पहले हमने ट्रेड बैरियर्स का इस्तेमाल करके रखा था ताकि क्या हो, ताकि हम अपने लोकल प्रोड्यूसर्स को बचा सके। लेकिन ये ट्रेड बैरियर्स के कारण होता क्या था कि अब इकोनॉमीज का इंटरकनेक्शन नहीं हो रहा है ना, और ग्लोबलाइजेशन मतलब क्या है, रैपिड इंटरकनेक्शन ही ग्लोबलाइजेशन है, ठीक है, रैपिड इंटरकनेक्शन ही ग्लोबलाइजेशन है। तो जब हमने इन ट्रेड बैरियर्स को रिमूव करा, तो रिमूवल ऑफ ट्रेड बैरियर, ताकि हम क्या कर रहे हैं, ताकि हम क्या कर रहे हैं, अपने प्रोड्यूसर्स को जो अब बड़े हो गए थे नाइनटीन नाइंटीज़ तक, अपने प्रोड्यूसर्स को ग्लोबल लेवल पे कंपीट करवा सके, ठीक है। तो वो क्या कहलाया, वो removal of trade barrier liberalisation कहलाया। क्या है लिबरलाइजेशन और उसकी नीड क्या थी? तो आफ्टर इंडिपेंडेंस, जैसे बताया कि हम इंडिपेंडेंस के बाद में हमने ट्रेड बैरियर्स का इस्तेमाल किया था हमारे लोगों को बचाने के लिए, ठीक है, और वो नेसेसरी भी था। लेकिन फिर क्या हुआ, आ, मतलब हम इंपोर्ट नहीं करते थे, सिर्फ एसेंशियल आइटम्स को ही इंपोर्ट करते थे, लेकिन इससे ग्लोबलाइजेशन नहीं हो रहा था। ग्लोबलाइजेशन वाज लाइक तो क्या मैं जॉब छोड़ दूं, ठीक है, इससे ग्लोबलाइजेशन नहीं हो रहा था ना। क्यों? क्योंकि ट्रेड बैरियर लगाओगे तो आप आपकी कंट्री को रिस्ट्रिक्ट कर रहे हो, तो ट्रेड बैरियर लगाने से ग्लोबलाइजेशन नहीं हो रहा था। तो अब जैसे अगर आप देखोगे तो अब क्या हो रहा है, नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद में हमने चेंजेस किए, और हमने चेंजेस में क्या किया कि हमने जितने भी ट्रेड बैरियर्स लगा के रखे थे उनको हटा दिया। उनको हटाना, removing of trade barriers is known as liberalisation. क्यों हटाया, क्या कहानी थी, वो सारे पॉइंटर्स यहां लिखे हुए हैं। इसके अलावा जैसे अगर आप देखोगे तो इसके अलावा एक और टॉपिक जो है इस साल ऐड हुआ है, सुन लो, एक और टॉपिक जो ऐड हुआ है वो क्या है, वो है, वो है G twenty, India and G twenty. अब इंडिया एंड जी ट्वेंटी की अगर हम बात करें तो जी ट्वेंटी मतलब क्या है, group of twenty. Group of twenty क्या है, तो ट्वेंटी कंट्रीज जो है वर्ल्ड की, वो क्या है, ये जी ट्वेंटी मतलब ये ग्रुप ऑफ ट्वेंटी, ट्वेंटी कंट्रीज का ग्रुप बना है। कब बना, नाइनटीन नाइनटी नाइन में। ध्यान रखना, हो सकता है कि कल तुम्हें एग्जाम में जी ट्वेंटी से एक नंबर का, तीन नंबर का, दो नंबर का कोई ना कोई क्वेश्चन आ जाए, तो जी ट्वेंटी बहुत अच्छे से ध्यान रख लो। बस इसके बाद खत्म कर रहे हैं, पीडीएफ में दे दूंगा तुम्हें, ठीक है।
हाँ जी ट्वेंटी समझ लो अच्छे से। जी ट्वेंटी में देखो बाकी सारे चैप्टर्स वगैरह तो मैंने बहुत अच्छे से तुम्हें पहले भी पढ़ा चुका हूं, एक बार नहीं एक हजार बार पढ़ा चुका हूं। जी ट्वेंटी वाला एक टॉपिक अच्छे से समझ लो बस, फिर उसके बाद खत्म करते हैं। जी ट्वेंटी क्या है? तो ग्रुप ऑफ ट्वेंटी मतलब बीस देशों का एक ग्रुप है जी ट्वेंटी, ठीक है, बीस देशों का एक ग्रुप है। कल सुबह हम सेशन लेंगे, आई ट्राई my best कि सुबह हम सेशन लेंगे, ठीक है। पीडीएफ तुम्हें टेलीग्राम चैनल पे भी मिल जाएगा, पीडीएफ तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मैंने एक ड्राइव लिंक डाली, तो ड्राइव भी डाल, मतलब बहुत सारे बच्चे टेलीग्राम नहीं चलाते तो उस कारण से ड्राइव पे अपलोड कर दूंगा, तो डायरेक्ट डाउनलोड कर लेना, और ऐप से भी कर सकते हो, तीनों जगह से आप कर सकते हो, ठीक है, तीनों जगह से डाउनलोड कर सकते हो। जी ट्वेंटी क्या है? तो ग्रुप ऑफ ट्वेंटी कंट्रीज, बीस देशों का एक समूह है जो कि नाइनटीन नाइनटी नाइन में बनाया गया था। ये एक इंटरनेशनल इंटर गवर्नमेंटल फोरम है। मतलब इंटर गवर्नमेंटल मतलब क्या है कि बीस देशों की अलग अलग गवर्नमेंट्स एक साथ मिलती है। अब मिलने का ऑब्जेक्टिव ये नहीं रहता है कि चाय पानी नाश्ता, वो क्यों मिलती है? ताकि वो इकोनॉमिक कोऑपरेशन इंश्योर कर सके। तो उन्नीस देश है और एक यूरोपियन यूनियन है, तो यूरोपियन यूनियन के अंदर पूरे यूरोप के देश है, ठीक है, पूरे यूरोप के देश है, तो यूरोपियन यूनियन एक कंट्री की तरह गिने जाती है। तो ऐसे जी ट्वेंटी बन रहा है। अब ये जी ट्वेंटी में जैसे आप देखोगे तो कौन कौन से बीस देश है, तो Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France. तो एक बार इस पे नजर दौड़ा लेना, हो सकता है इस पे क्वेश्चन आ जाए कि कौन कौन सी कंट्रीज हैं या नहीं है, ठीक है। इंडिया भी जी ट्वेंटी का एक पार्ट है और इस बार सिलेबस में इसलिए ऐड हुआ है जी ट्वेंटी क्योंकि इंडिया में अध्यक्षता हुई थी, ठीक है। India hosted G twenty summit this year, this year मतलब पिछले साल दो हज़ार तेईस में सितंबर में हमने हमारे यहां क्या किया, जी ट्वेंटी को ऑर्गेनाइज करवाया था, ठीक है, इस कारण से उसकी इंपॉर्टेंस है। समझ में आया? अब आ, अब जैसे अगर आप देखोगे तो ये बीस देशों का समूह है जो इंटर गवर्नमेंटल फोरम है, जो कि इकोनॉमिक कोऑपरेशन के लिए मीटिंग करते हैं, ठीक है। अब अगर आप जिस देखोगे तो इस जी ट्वेंटी की सिग्निफिकेंस क्या है, ठीक है, जी ट्वेंटी की सिग्निफिकेंस की अगर बात की जाए तो जी ट्वेंटी का सिग्निफिकेंस क्या है कि जी ट्वेंटी के जो लीडर्स है ना, जी ट्वेंटी के जो लीडर्स मेंबर कंट्रीज हैं, ये हर साल मिलते हैं, एनुअली डिस्कस करते हैं चीजों को। किस चीज से रिलेटेड डिस्कस करते हैं, डिस्कशन करते हैं कि वर्ल्ड वाइड कैसे इकोनॉमिक कोऑपरेशन इंश्योर किया जा सकता है, कैसे फाइनेंशियल स्टेबिलिटी लाई जा सकती है, कैसे डिजिटल इकोनॉमी को बनाया जा सकता है, climate finance, climate change mitigation, sustainable development. तो कुल मिला के बड़ी बड़ी बातें करते हैं, कुल मिला के बड़ी बड़ी बातें करते हैं। अब ये जो कंटेक्स्ट है तो ये सीबीएसई की वेबसाइट से ही उठाया गया, ठीक है। तो क्वेश्चन अगर आएगा भी तो बहुत बाहर से नहीं आएगा, स्लाइड पे मैं जितना दे रहा हूं उतना अगर आप समझ लोगे तो आधे से ज्यादा चीजें बन जाएगी। जी ट्वेंटी की सिग्निफिकेंस ये भी है कि जितने मेंबर्स हैं ना बीस कंट्री जो है, तो ये बीस कंट्री वर्ल्ड की पचासी परसेंट जीडीपी कंट्रीब्यूट करते हैं, ठीक है। ये बीस देश वर्ल्ड का पचासी परसेंट जीडीपी कंट्रीब्यूट करते हैं। पचहत्तर परसेंट ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड इन्हीं बीस देशों के बीच में चलता है और two third of the world's population is in these twenty countries. तो इस सेंस में ये एक ऐसा
ग्रुप है, एक ऐसा इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इकोनॉमिकली, स्ट्रेटेजिकली, फाइनेंशियली हर, हर सेंस में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। समझ में आया? इंडिया में इस बार जी ट्वेंटी समिट हुआ था, ठीक है। Indians role in G twenty, India's role होना चाहिए वैसे तो। जैसे जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी हर साल रोटेट करती रहती है, बीस देशों के बीच में घूमती रहती है, ठीक है, बीस देशों के बीच में घूमती रहती है। तो जैसे अगर आप देखोगे तो इससे पहले इंडोनेशिया के पास थी, इंडोनेशिया से हमने लिए और हमारे बाद ब्राजील के पास जाएगी जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी, ध्यान रखना ऑब्जेक्टिव टाइप में कि पहले किसके पास थी, अब इंडिया के पास और इंडिया के बाद में ब्राजील के पास जाएगी, ठीक है। और, अ, इस, अ, जी ट्वेंटी समिट का थीम जो था ना, वो हमने क्या रखा था, वसुदेव कुटुंबकम, ध्यान रखना। वसुदेव कुटुंबकम मतलब क्या है कि हम ये सोच रहे हैं कि the world is the world is the family, वैसी, वैसा कॉन्सेप्ट कि whole world is our family. वसुदेव कुटुंबकम, वेलबींग ऑफ ऑल की बात करते हुए हमने ये थीम रखी थी इस बार हमारी, ठीक है, ये थीम हमने हमारी रखी थी। India wants to bring about a shared global future for all through the Amrit Kaal. Amrit Kaal मतलब क्या है कि जैसे हमारे 75 इयर्स कंप्लीट हो गए इंडिपेंडेंस के, हम we are entering into the, uh, last phase, जैसे जो 100 साल वाला है उसमें, ठीक है। तो हम जी ट्वेंटी समिट के थ्रू हम ये चाहते हैं कि लाइफस्टाइल फॉर इन्वायरमेंट पे फोकस किया जाए। हमारे यहाँ जो जी ट्वेंटी अब, अ, ऑर्गेनाइज करवाएगा तो उसमें हमने इन्वायरमेंट कंजर्वेशन पे भी फोकस किया, इन्वायरमेंट को सेंटर ऑफ डिस्कशन रखा था, ठीक है, जहां पे हम sustainable way of life achieve करें। लाइफ का मतलब ये लाइफस्टाइल फॉर इन्वायरमेंट, जहां पे sustainable way of life achieve किया जा सके, ठीक है। अ, एनवायरमेंटली कॉन्शियस प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट किया जाए, ऐसे तरीके से ग्रोथ होना चाहिए जिसमें हम एनवायरमेंट के साथ सस्टेनेबल तरीके से ग्रो करें, ये हमारा ऑब्जेक्टिव था, ध्यान रहेगा, ठीक है। तो जैसे सिक्स थीमेटिक प्रायोरिटीज जो रही है, तो सिक्स थीमेटिक प्रायोरिटीज क्या है, ये सिक्स थीमेटिक प्रायोरिटीज है जिसमें जी ट्वेंटी के थ्रू हम वुमेन लेड डेवलपमेंट चाहते हैं, ठीक है, मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशंस चाहते हैं कि मल्टीलेटरल मतलब कि ऐसा ना हो कि सिर्फ पावर एक ही चीज, एक ही ग्रुप के पास हो, अलग-अलग ग्रुप्स हो, अलग-अलग तरह से, ठीक है। टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफॉर्मेशन और डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के लोगों को डिजिटली इंक्लूड किया जाए। Accelerating process of sustainable developmental goal, SDG मतलब क्या है कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं 2020, अ, अ, 2030 तक जैसे कुछ गोल्स अचीव करना है, पॉवर्टी खत्म करना है, ठीक है, हंगर खत्म करना है, तो उन गोल्स के ऊपर काम करें हम, ये हमने जी ट्वेंटी में बात उठाई। Accelerated inclusive and resilient growth, सभी लोगों को एक साथ इंक्लूड करके ग्रोथ हो, ऐसी इंक्लूसिव और रेजिलिएंट ग्रोथ पे फोकस किया। Green development, climate finance and life, life बताई दिया मैंने आपको, लाइफ का फुल फॉर्म ध्यान रख लेना, जैसे क्या है लाइफ का लाइफस्टाइल फॉर एनवायरमेंट, ठीक है, जहां पे हम किस चीज पे बात कर रहे हैं, सस्टेनेबल वे ऑफ लाइफ पे बात कर रहे हैं कि एनवायरमेंट को प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल किया जाए। तो ये सारा का सारा केस था किसका, जी ट्वेंटी का।
ठीक है, क्वेश्चन क्या आए हैं देखो पहले तो। अब क्योंकि पहले बहुत सारे टॉपिक थे तो बहुत सारे टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चन आए एग्जाम में। अब आपके दो ही टॉपिक आ रहे हैं इस चैप्टर से, व्हाट इज ग्लोबलाइजेशन और factors that have enabled globalisation. तो व्हाट इज ग्लोबलाइजेशन में जैसे analyse the contribution of communication technology, तो टेक्नोलॉजी एक फैक्टर है जिसने ग्लोबलाइजेशन को एनेबल किया, तो उस पर क्वेश्चन आ गया। वैसे अगर आप देखोगे क्या, examine the factors which facilitate globalization in India, assess how globalization has touched the lives of larger society. तो ग्लोबलाइजेशन ये, ये वाला तो वैसे आप ओपन एंडेड इसको इग्नोर भी कर सकते हो, पुराने सिलेबस का पार्ट हो गया, लेकिन वो ये कि factors that have enabled globalization या फिर फैसिलिटेटेड ग्लोबलाइजेशन में क्या देखने को मिलता है आपको, टेक्नोलॉजी भी लिखेंगे और टेक्नोलॉजी के साथ साथ में लिबरलाइजेशन भी लिखेंगे। ओपन क्वेश्चन हो गया। अगर सिर्फ ऐसा पूछ रहा है कि लिबरलाइजेशन ने कैसे ग्लोबलाइजेशन को एनेबल किया, तो सिर्फ आप लिबरलाइजेशन के बारे में लिखोगे कि हमने लिबरलाइजेशन जब इकोनॉमी को ओपन अप किया तो गुड्स का ट्रेड बढ़ गया, ठीक है। तो वो फिर एक क्वेश्चन जैसे ये भी आया 22 पे कि टेक्नोलॉजी, वही देख रहे हो ना कि जैसे टेक्नोलॉजी के ऊपर मल्टीपल टाइप क्वेश्चन थे कि टेक्नोलॉजी ने कैसे ग्लोबलाइजेशन को एनेबल किया, तो आप एग्जांपल पे वो कंटेनर वाला एग्जांपल, इंटरनेट वाला एग्जांपल, दो एग्जांपल्स लिख सकते हो। सिमिलरली लिबरलाइजेशन पे पूछा जा सकता है कि liberalisation of foreign trade and foreign investment policy have shown far reaching changes in India. तो जब हमने अपनी इकोनॉमी को ओपन अप किया तो उससे क्या हुआ, उससे ग्लोबलाइजेशन प्रोसेस स्ट्रेंथन हुई, वो वाली चीज हो जाएगी, ठीक है। अब इस चैप्टर के जो क्वेश्चंस हैं तो वो क्वेश्चंस भी मैं तुम्हें दे दूंगा कि कौन कौन से क्वेश्चंस तुम्हें ध्यान रखना है। इसमें डब्ल्यूटीओ वगैरह बहुत सारे लिखे हैं, ये नहीं होंगे, ठीक है, वो मैं छाट के दूंगा तुम्हें बस कि ग्लोबलाइजेशन और factors that have enabled globalisation वो वाला, ठीक है। तो इसी के साथ में हमारा economics, मुझे तो सेटिस्फेक्शन नहीं मिला लेकिन कंप्लीट हो गया बाबू। नोट्स एक बार बहुत अच्छे से देख लेना, ठीक है, just go through it once. लगभग सारा कंप्लीट हो गया है तुम्हारा, लगभग सारा कंप्लीट हो गया तुम्हारा, लगभग सारा कंप्लीट हो गया है। तो अब तुम्हें क्या करना है, अब तुम्हें ये करना है, अब ऑल द बेस्ट इसमें ही बोलते रहो, मैं अलग से वीडियो नहीं बना पाऊंगा। जितना पढ़ लिया है पर्याप्त पढ़ लिया है, ठीक है, जितना पढ़ लिया है पर्याप्त पढ़ लिया है। ये मत सोचना अब उस पॉइंट पे आके कि ये छूट गया वो रह गया, हंड्रेड परसेंट दे पाऊंगा या नहीं दे पाऊंगी, नंबर आए नहीं आए। तुमने अपना बेस्ट दिया ना, वो काफी है। अब अगर तुम्हारे चालीस नंबर भी आ रहे तो भी मैं बहुत खुश हूं, क्यों? क्योंकि तुमने मेहनत करी है। अगर तुम्हारे अस्सी भी आ रहे तो भी उतना ही खुश हूं मैं, ठीक है। पॉइंट ये है कि मेहनत में कमी नहीं रहना चाहिए थी, वो तुमने ईमानदारी से करी। अगर मेहनत में ईमानदारी से करी है तो उसका परिणाम भी मिलेगा। क्यों? क्योंकि आपकी मेहनत का एक कतरा भी जाया नहीं जाता है, ठीक है। कल अपने आप को मेंटली फिजिकली पूरी तरह से एग्जाम हॉल में रखना तीन घंटे,
टाइम मैनेज करना, पेपर छोड़ के मत आना बस। क्यों? क्योंकि आते हुए छूट जाता है तो उसका रिग्रेट बहुत बड़ा रहता है। प्रॉपर टाइम मैनेज करना, जिस तरह से पेपर सॉल्व करते आ रहे हो ना उसी तरह से पेपर सॉल्व करना, मतलब उस तरह से, हाँ ये अभी अपलोड कर दूंगा, ठीक है। जिस तरह से पेपर सॉल्व करते आ रहे हो, मतलब मान लो तुमने प्री बोर्ड दिए हैं, sample papers दिए हैं, तो पहले सेक्शन डी करा है, सेक्शन बी करा है, सेक्शन ए करा है, जो भी करा है, जिस भी तरह से किया है उसी तरह से फाइनल एग्जाम में भी पेपर को अटेम्प्ट करना, अपने आप को काम रखना, ठीक है, अपने आप को काम रखना पेपर में, ठीक है। और एक और चीज, अभी तो वैसे हम सुबह वाला session, I try my best सुबह वाला सेशन करेंगे। एग्जाम सेंटर पे भोपाल वाले बच्चे साइंस वाले एग्जाम में मैं मिल लिया कुछ बच्चों से, SST में I don't think so, मैं तो कल हॉस्पिटलाइज हो जाऊंगा भाई साहब अब, क्योंकि सद नहीं रही है तो एग्जाम सेंटर पे मैं जा नहीं पाऊंगा, लेकिन मैं ये जरूर जानना चाहूंगा कि तुम्हारा एग्जाम कैसा गया। एग्जाम हॉल से जब बाहर निकलोगे तो मुझे पता है सब मोबाइल रख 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 के ले जाते हो गाड़ी की डिक्कियों में, तो वो मोबाइल निकालना, ठीक है, स्टोरी डालना, मेंशन करना, ठीक है, मैं, मैं भी आराम से पलंग पे बैठे बैठे तुम्हारी स्टोरी देखूंगा, ठीक है, पूरा इंस्टाग्राम गर्रा देना, बताना जरूर मुझे कि तुम्हारा एग्जाम कैसा गया, ठीक है, और जो मुझे पता है कि तुम बहुत अच्छा दे के आओगे, ठीक है, ठीक है, तो बस इसी नोट पे जाओ, ठीक है, जीत के आना। I am really proud of you. तुम्हारे जितने भी नंबर आएंगे हर नंबर मुझे पसंद आएगा, हर नंबर मेरे लिए प्रिय होगा। शर्त यह है कि तुम अपना बेस्ट देने की कोशिश करना बस, ठीक है, समझ में आया? And I will miss you all. इसके बाद में तुम लोग इलेवेंथ में चले जाओगे, कोई साइंस ले लेगा, कोई कॉमर्स ले लेगा। हर साल एक बैच आता है, हर साल एक बैच के साथ में एक लगाव सा लगता है, ठीक है, वो बैच फिर आगे निकल जाता है। And this is life. ये सारे क्वेश्चंस जो हमने दिए हैं वो क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से डिस्कस करना, और डिस्कस करना मतलब सारे याद कर लेना। वो खास करके वो प्यारे बच्चे जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा है, चार दिन के गैप में ही तुमने जिसने पढ़ा है, तो ये बहुत अच्छे से मतलब कहने के लिए बहुत कुछ है। क्या टाइमिंग बता रहे हैं? साढ़े चार ज्यादा बच्चे बता रहे हैं, साढ़े चार ही रखते हैं तो कल का सेशन, ठीक है।
समझ गए ना मेरी बात? चलो तो ऑल द बेस्ट, सुबह मिलते हैं, तब तक अपना ध्यान रखो, मुस्कुराते रहो। अभी के लिए साइन ऑफ करते हैं, signing off with this, together we can, we have to, ठीक है, and we will, surely we will. कल एग्जाम हॉल से निकल के आने के बाद मैं रिएक्शन वीडियो लेने नहीं जाऊंगा कल, तो तुम्हें अपना रिएक्शन वीडियो खुद अपलोड करना होगा, समझ में आ गया? रिएक्शन वीडियो अपलोड करना, बताना कैसा गया तुम्हारा एग्जाम, ठीक है? पिंकी प्रॉमिस बताओगे ना? चलो, तो और कुछ तो ऐसा नहीं है जो मुझे बताना था, मैं भूल रहा हूं। ठीक है, बाय बाय, ध्यान रखिए अपना, all the best, best wishes, go forth and conquer it, जीत के आना, ठीक है? सुबह मिलेंगे वैसे सेशन में अपन, सुबह हमें, अ, एक बार पूरा का पूरा अच्छे से सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो करेंगे अपन, ठीक है? चलो।